क्या हर वो आदमी जो इस organization में काम कर रहा है लीडर बनने के काबिल है? तो मुझे ये समझा दो, ये leadership क्या है?
अगर मैं अकेला लीडर ही होऊंगा इस दुनिया में तो सारे लोग मुझे फॉलो करें, ये नहीं होगा।
How do I justify 1000 people, 10,000 problems? Are leaders actually born या वो born नहीं है, वो बनते हैं?
वो कहते हैं या तो आपका ग्रोथ माइंडसेट होगा या आपका फिक्स्ड माइंडसेट होगा।
कुछ लीडर्स इनसिक्योरिटी का शिकार हो जाते हैं।
हमें लगता है कि अब हम इस लेवल पर पहुंच गए तो यहां से नीचे तो जा ही नहीं सकते।
हाँ, क्या डिफरेंस है leadership और मैनेजमेंट में? फाउंडर्स में leadership skills की ज्यादा जरूरत है?
चार पांच बार I think उनका ऐसा स्टेज आया है जब कंपनी बैंकरप्ट हो सकती थी।
आप बहुत सारे ग्लोबल लोगों के साथ काम करते हैं, do you find any difference?
कि कंपनी कहती है सत्तर घंटे काम करो नहीं तो मुश्किल है तुम्हारा यहाँ टिकना।
Clean corporates, future आपको ब्राइट लग रहा है? Hi everybody, this is CA Nitin Soni here. दोस्तों स्वागत है आपका एक और पॉडकास्ट में, एक और interview में। और आज जो स्पेशल गेस्ट हमारे साथ जुड़े हैं उनसे हम बात करने वाले हैं leadership पर, उनसे हम बात करने वाले हैं उन स्किल्स पर जो आपको और मुझे नेक्स्ट लेवल पर लेके जा सकती है। क्या रोकता है हमें और क्या वो स्किल्स हैं जिस पर अगर हम काम करें we can we can optimize what we want to do in our life, we can reach where we want to reach in our life and probably beyond. आज के जो गेस्ट है, इस पॉडकास्ट को सुनने से पहले मेरा सजेशन है एक पेन और डायरी लेके बैठ जाइएगा, कुछ नोट्स बना लीजिएगा, कुछ बेसिक ऐसे पॉइंटर्स अगर आपको मिल जाए जिनको आप सुबह ब्रश करते वक्त अगले दिन अगर सुन लें, अगर इसको रिवाइज कर लें, अगर आप उस चीज का रिवीजन कर लें, तो मैं मैं समझूंगा कि आपका और मेरा ये जो समय हम साथ बिताने वाले हैं इसको हम जस्टिस कर पाएंगे। So without much ado, I want to introduce you to my guest. He is one of India's leadership top leadership coach and consultant. He's based out of Melbourne, Australia. He's uh, helping leaders across the globe, and I had the privilege to have him here in the studio today. So I want to introduce you straight away to none other than Utkarsh Narang. Utkarsh, welcome to the program.
Thank you so much Nitin for having me here. And आपकी एनर्जी देख के मुझे लग रहा है कि आज हमारे व्यूअर्स को एक्चुअली ऐसी चीज मिलेगी जो वो डेली अप्लाई कर पाएंगे। और जो आपने कहा ना, sky is not even the limit, मेरे हिसाब से कोई एंड ही नहीं है हमारी ग्रोथ का।
True. Ji.
तो होपफुली आज हमारी कॉन्वर्सेशन उनको वहां तक ले जाएगी।
<laughs> Thank you very much, Utkarsh. Thank you very much for, for coming and, uh, and you know, uh, sparing your time to share your words of wisdom. मैं सबसे पहले ये समझना चाहता हूं क्योंकि ये नहीं समझ आया आज तक।
हम्म,
मैं I am a CA, किताबों में बहुत पढ़ लिया, एकेडमिक्स में समझ लिया और बड़े बड़े कोचेस को, ट्रेनर्स को, अपने गुरुज को बोलते सुन लिया, leadership leadership leadership. Utkarsh, आज मुझे सिंपल शब्दों में आप बस इतनी हेल्प कर दो, मुझे ये समझा दो ये leadership क्या है।
बिल्कुल। इसके लिए नितिन हम स्टार्ट करते हैं कि बॉस क्या होता है।
जी।
बॉस वो इंसान होता है कि जिसके अंडर अगर आप काम कर रहे हैं ना, तो संडे रात को ही आपको एंजाइटी होनी शुरू हो गई है कि अगले दिन सुबह मेरे को नौकरी पे जाना है।
जी।
बॉस वो इंसान होता है जो आपसे पावर के थ्रू काम करा सकता है, हायरार्किकली काम करा सकता है, और उसको बिल्कुल फर्क नहीं पड़ता कि आपकी जर्नी में और आपके साथ क्या हो रहा है।
जी जी।
उसकी चिंता बस ये है कि जो काम मेरे को मिल रहा है, जो कंपनी का प्रॉफिट लाइन है, वो ऊपर जाना चाहिए।
ठीक है।
Leadership on the other side Nitin is कि मुझे आपकी भी चिंता है, मुझे अपनी भी चिंता है, इस पूरी organization की भी चिंता है, और ये ग्रोथ तभी होगी जब आप ग्रो करोगे, मैं ग्रो करूंगा और organization ग्रो करेगी।
हम्म।
एक लीडर को हम फॉलो करते हैं इसलिए नहीं क्योंकि वो पावरफुल है, इसलिए नहीं क्योंकि उसका सबसे बड़ा कोने वाला ऑफिस है, हम इसलिए करते हैं क्योंकि वो हमें इंस्पायर करते हैं, वो रोल मॉडल करते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप एग्जाम्पल लीजिए नितिन, रतन टाटा जी को हम देखें, मैं आज तक इतने लोगों से बात करी है, कभी मुझे कोई ऐसा इंसान नहीं मिला जो कह दे कि उस इंसान में ये गलती है या वो इंसान खराब है या उसकी कंपनी में ऐसा होता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसे कहते हैं असली example of leadership.
Hmm.
A person who wants the best in you, the best in themselves and the best in every situation.
हम्म।
ये सही मायने में leadership है। और जो सबसे बड़ा काम एक लीडर का होता है नितिन, वो होता है कि मैं अपने नीचे और लीडर्स कैसे बड़े करूं, क्योंकि सारी चीजें तो मैं नहीं कर सकता ना।
हम्म। हम्म।
अगर मैं अकेला लीडर ही होऊंगा इस दुनिया में तो सारे लोग मुझे फॉलो करें, ये नहीं होता।
हम्म। हम्म।
मैं ऐसा कुछ करूं कि मेरे नीचे के लोग भी बढ़ते जाएं, वो एक दिन लीडर बने और फिर मेरा काम वो और आसान कर दे। तो सरल शब्दों में ये एक असली लीडर की डेफिनेशन है कि उसको आपकी भी चिंता है, अपनी भी, और organization एंड सोसाइटी की भी।
हम्म। हम्म। अब इसमें जैसे हम कह रहे हैं कि हमें एक ऐसा लीडर हो जो अपनी भी चिंता करे, सामने वाले की भी चिंता करे।
जी। जी।
अब किसी के organization में सपोज एक हजार एम्प्लॉइज हैं और उन एक हजार एम्प्लॉइज के दस हजार इश्यूज हैं।
बिल्कुल, हम्म,
अब एक एज अ लीडर मैं किस किस को टच करूं और कैसे टच करूं?
करेक्ट,
तो how do I justify this tag with me that I am the leader? How do I justify ten one thousand people, ten thousand problems?
या या
मैं अप्रेजल की बात करूंगा, मैं परफॉर्मेंस इवैल्यूएशन की बात करूंगा, उसकी आंखों में आंसू आएंगे, सर मेरे घर में ये प्रॉब्लम है सर, आज मेरी हेल्थ में प्रॉब्लम है सर, आज मेरे साथ ये प्रॉब्लम है सर।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। बिल्कुल
तो मैं समझना चाहता हूं ऑन अ प्रैक्टिकल लेवल ये कितना संभव है और अगर थोड़ा सा मुश्किल है तो उसे संभव कैसे करना है?
जी जी। जी, ये इसके लिए ना नितिन बिल्कुल हमें शुरुआती दौर में जाना पड़ेगा।
जी।
जब उस कंपनी में पांच लोग थे, जब उस कंपनी में दस लोग थे, जब उस कंपनी में पचास लोग थे, जब एज अ लीडर आप उन सबको टच कर पा रहे थे, तब आपने क्या किया वो डिसाइड करेगा कि जब हजार लोगों की या दस हजार लोगों की कंपनी होगी तब क्या होगा।
ओके। ओके। हम्म। हम्म। हम्म।
कहने का मतलब यह है कि जो आप पहले दिन से कल्चर बना रहे हैं अपनी कंपनी का, जो पहले दिन से आप रोल मॉडल कर रहे हैं उस पहले एम्प्लॉय को, उस पांचवें एम्प्लॉय को, उस दसवें एम्प्लॉय को कि भाई ये हमारे रूल्स हैं, ये हमारा कल्चर है, हम इसको ऐसे ही क्रिएट करेंगे, ऐसे ही बड़ा करेंगे, वो फिर आपके साथ रह के वही सीखा।
हम्म। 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 हम्म।
अब होता क्या नितिन, हमने देखे गलत रोल मॉडल, हमने देखे ऐसे रोल मॉडल जो डंडे के जोर से काम कराएंगे या जो कहेंगे कि मैं तेरा बॉस हूं, तू अभी तक क्यों नहीं बैठा, या बॉस अगर आठ बजे तक बैठा है ऑफिस में तो तू दस बजे तक क्यों नहीं बैठा।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर हमने यही सब सिस्टम देखा है तो हम भी एज लीडर्स वैसा ही ग्रो करने की सोचेंगे।
हम्म।
आई थिंक ये जो पूरी डेफिनेशन है जो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन में चल के आई थी, आज उसका बदलना बहुत जरूरी है।
हम्म। हम्म।
तो आप इनिशियल डेज में कैसे लीडर हो, कैसे उसको आप रोल मॉडल कर रहे हो कि आप एम्पैथी, प्यार से भी काम करवा रहे हो, आप उनको इंस्पायर भी कर रहे हो, आप उनको मोटिवेट भी कर रहे हो, आप उनको एक ऐसा कल्चर बना के दे रहे हो जिसमें वो वैसे ही बड़े हो रहे हैं। तो सिर्फ जब वो दस लोग सौ को संभालेंगे तो वो अच्छा संभालेंगे, जब वो सौ हजार की प्रॉब्लम सुनेंगे तो वो और बेटर सुनेंगे। सो हजार होने पे प्रॉब्लम को डिफाइन करने का कोई फायदा नहीं है। अगर तब तक कल्चर खराब हो चुका है तो उसको फिर खराब ही रहने दीजिए, उसको ठीक करना बहुत मुश्किल काम है।
हम्म।
बट जब आप पहले दिन organization शुरू करते हैं तब आप क्या कल्चर क्रिएट करना चाहते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और सारा मेरा रीजन ये leadership कोचिंग में जाने का और फैसिलिटेशन में जाने का नितिन यही था कि मैं देखता था कि जब छोटी organization होती है, हम स्टार्टअप्स की बात करते हैं, पर चालीस पचास लोगों की कंपनी है तो वहां तक तो फाउंडर को सबके नाम पता है और वो कोशिश भी कर रहे हैं जो कर सकते हैं। जहां वो दो सौ लोग हुए, जहां वो पांच सौ लोग हुए, तो एक इंसान उन पांच सौ लोगों को नहीं संभाल सकता।
नहीं संभाल सकता।
तो वो जो अर्ली डेज में आप कर रहे हो विद योर टीम, आप ऑफ साइट कैसे कर रहे हो, आप टीम मीटिंग कैसे कर रहे हो, आप कैसा कल्चर क्रिएट कर रहे हो। कई बार मैं सुनता हूं कि सर ये फाइल एंड ऑफ डे तक पहुंच जाएगी। अब एंड ऑफ डे क्या होता है? एंड ऑफ डे छह बजे बिजनेस होता है, आठ बजे होता है, रात के बारह बजे होता है, यूएस का होता है, यूके का होता है, क्योंकि हम ग्लोबल वर्ल्ड में रहते हैं।
हम्म।
सो हमारे कम्युनिकेशन में this has to be very specific. Sir this file will be delivered at seven P M I S T.
हम्म।
जब आप ऐसे बात करनी सीखेंगे और जब आप उसको पूरा करेंगे तब ट्रस्ट बनता है।
Make sense.
एंड वो बनता है, बहुत बहुत नींव बनाता है, फाउंडेशन बनाता है वो एक बड़ी organization की।
आपने ना अपने आंसर में कल्चर वर्ड यूज किया कई बार।
जी जी
आ, हमारी भी एक छोटी सी कंपनी है और कई ऐसे लोग हैं जो स्टार्टअप्स चला रहे हैं, छोटे छोटे स्टार्टअप्स चल रहे हैं।
बिल्कुल। जी जी
As a leadership coach, what is this culture that you are talking about, and and what are the few simple areas और points that a founder और a startup owner can take care of?
hmm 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 हम्म
कि आज तो ठीक है दो या पांच लोग हैं, तीस चालीस तक नाम याद रहेंगे जैसा आपने कहा, ढाई सौ पांच सौ पे आएगी दिक्कत।
हम्म जी
आज से मैं उसकी तैयारी क्या करूं, what culture should I build आज से ही, ताकि वो बेस मेरा स्ट्रांग हो और मैं जब हजार पे पहुंचूं और दस हजार प्रॉब्लम्स आए तो मुझे टेंशन ना हो।
हम्म हम्म
I have a pipeline of leaders who can take care of it. So day one से वो कल्चर क्या मुझे करना है, I want to understand.
ji ji it's such a complex problem, हम इस पे दो तीन घंटे आराम से बात कर सकते हैं, पर मैं इसको बहुत कंसाइज करना चाहूंगा क्योंकि मैं चाहता हूं कि लोगों को समझ आए।
जी। हम्म।
और मेरा एक बहुत बड़ा बेंचमार्क है कि कम से कम शब्दों में हाईएस्ट रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट मिलना चाहिए, ताकि लोगों को भी लगे कि कुछ फायदा हो रहा है।
हम्म हम्म। जी जी।
उसमें एक नुकसान होता है नितिन कि हम इतनी वैल्यू बातें कर लेंगे तो जो आपने कहा कि लोगों को एक्चुअली नोट डाउन कर लेनी चाहिए कुछ दो चार पॉइंट्स जो उनको लगता है कि ये तो मैंने अप्लाई करने हैं।
हम्म हम्म। हम्म।
अब हम जब कल्चर की बात करते हैं, सी सबसे पहले एक ह्यूमन नीड है कि मुझे ना एक सेंस ऑफ बिलोंगिंग चाहिए।
हम्म।
अगर मैं यहाँ पर आऊँ और मैं अपना फोन हाथ में लेके आपसे बात करता रहूं तो आप कहेंगे Utkarsh फोन पे बात कर रहा है या मेरे से बात कर रहा है।
हम्म। हम्म।
अगर मैं यहाँ पर ऐसा एनवायरनमेंट क्रिएट करूँ कि नितिन मेरे से कुछ शेयर कर रहा है कि सर मेरे ऑफिस में दिक्कत हो रही है, ऐसा कुछ हो रहा है, तो मैं ये बोलूं कि अरे क्यों ये मेरे को बता रहे हो, या मैं बोलूं अच्छा क्या हुआ, am I listening to that person. So जो सेंस ऑफ बिलोंगिंग है वो बहुत जरूरी है। तो हमें शुरू से कुछ ऐसा बनाना है कि हम एक दूसरे से बहुत डीपली कनेक्टेड रहें।
हम्म। हम्म।
दूसरी चीज आती है कि उस बिलोंगिंग के साथ मेरे को एक, अगर मैं वल्नरेबल हो रहा हूं तो मुझे सेफ फील करना भी बहुत जरूरी है।
हम्म। हम्म।
एक organization में कल ही एग्जाम्पल दे रहा था नितिन, आप सपोज करिए 10 से 12 घंटे काम करते हैं दिन में, तो 12 गुणा 5 में बोलूं, अगर 5 दिन काम करते हैं 60 घंटे, 60 hours we spend with our employees in in अगर हम उसको स्टार्टअप बोले, कॉर्पोरेट बोले, कहीं भी अपनी टीम में बात करें, 60 घंटे, मैं शादीशुदा हूं और आप भी हैं, तो अगर मैं कहूं कि 60 घंटे मुझे और मेरी बीवी को साथ बिठा दिया जाए या किसी और के साथ ये किया जाए, मैं गारंटी दे सकता हूं कि तलाक हो जाएंगे।
हम्म। <laughs>
क्योंकि 60 घंटे किसी के साथ टाइम स्पेंड करना आसान नहीं है, वो भी एक हाई स्ट्रेस एनवायरनमेंट में, वो भी एक ऐसे एनवायरनमेंट में जहां पर सिखाया ही गया यार आओ ट्रांजैक्ट करो, पीपीटी का कलर देखो, ये करो वो करो और घर चले जाओ। तो जो safety, vulnerability, sense of belonging की मैं बात कर रहा हूं, वो आज भी हमारी organization से मिसिंग है। And third and the final thing, हम सब मिलके कर क्या रहे हैं, what is our larger purpose, इस कंपनी का, इस स्टार्टअप का हम ऐसी क्या प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हैं कि रात के 2 बजे भी मैं उठा के पूछूं कि नितिन क्या कर रहे हैं हम, तो आप बोल सको कि हम ये कर रहे हैं। वो क्लियर सेंस ऑफ पर्पस बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर वो बड़ा नहीं होगा ना और वो क्लियर नहीं होगा तो फिर बहुत मुश्किल है कि आप हजार लोगों को, 10,000 लोगों को उस डायरेक्शन में ले पाएंगे। हम रिलायंस की अभी भी एजीएम देखते हैं, जब वो मुकेश अंबानी जी वहां बोलते हैं स्टेज पे तो सब सुन रहे हैं, सारा देश ऐसा लगता है रुक गया है कि आज रिलायंस की एजीएम में नया क्या होगा। और वो तब से है जब से धीरूभाई अंबानी ने ये चीज शुरू की थी। रतन टाटा जी हैं, ये ऐसी कंपनीज हैं जो स्टॉलवर्ट्स हैं इस चीज के कि उन्होंने कल्चर बनाया। एंड बहुत वहां पर भी अग्रेशन भी होगा, असर्टिवनेस भी होगी, क्योंकि काम तो करना है ना और हाई प्रेशर है। पर मैं कहता हूं कि अगर वो काम हंसी खुशी हो जाए तो उसी को कल्चर कहते हैं।
ब्यूटीफुल। आई थिंक आपने वाकई कम शब्दों में बड़ी ही क्लियरली ये बता दिया है कि उस उन क्या दो तीन चीजों का ध्यान रखना है जिससे हम कल्चर डेवलप कर सकें। लेकिन Utkarsh, क्या हर वो आदमी जो इस organization में काम कर रहा है लीडर बनने के काबिल है, योग्य है? कल्चर तो मैंने सपोज आपकी इस बात को समझ के मैंने फोकस किया, मैंने कल्चर बिल्ड किया, मगर क्या उस कल्चर का हर आदमी जो उस कल्चर का पार्ट है, क्या वो भविष्य का लीडर है? तो मेरे दो क्वेश्चन है, पहला हाँ या नहीं, और अगर नहीं तो मुझे पता कैसे चलेगा कि ये तो है लीडर और ये नहीं है भाई? तो उसी हिसाब से फिर इन्वेस्टमेंट हो इमोशंस की, टाइम की, तो इस पर आपका क्या
बिल्कुल। सो सी, पॉसिबल, एक पल को मेरे को लगता है कि पॉसिबल है कि हर इंसान लीडर हो सकता है।
ओके।
लेकिन क्वेश्चन क्या है, इसको अगर हम ड्रॉ करने की कोशिश करें तो आप ऐसा समझ लीजिए एक नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन कर्व होता है, जिसमें हम कहते हैं कि अगर हम दस लोगों का डेटा असेस कर रहे हैं तो दो लोग होंगे जो टॉप परफॉर्मर होंगे।
जी। ठीक है। हम्म हम्म।
वो आंख बंद करके आप कह सकते हो कि ये इंसान मेरा लीडर है, ये इंसान बहुत आगे जाना चाहता है जिंदगी में, हंग्री है वो ग्रोथ के लिए, सीखने के लिए, पैसे के लिए, पोजीशन के लिए, किसी भी चीज के लिए।
हम्म। हम्म।
नीचे वाले दो होते हैं जो कहते हैं हमें तो सर कुछ नहीं करना, हम दस बजे आएंगे, छह बजे जाएंगे, बीच में हम सुट्टा भी मारेंगे, चाय भी पियेंगे, सब करेंगे, काम जितना उतना करेंगे कि आप ये ना बता सको कि इसने आज काम नहीं किया, लेकिन हम वेट कर रहे हैं महीने के एंड की सैलरी की, ईएमआई देंगे, घूमेंगे फिरेंगे एंड वापस वही साइकिल शुरू हो जाएगा।
हम्म। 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 ट्रू। हम्म।
वो मैकेनिकली जी रहे हैं, आप उनको बदलना चाहें तो बहुत मुश्किल होगी।
हम्म।
अब बीच वाले जो हैं, जो दो और दो और बीच में छह रह गए, उन पे मैं कहता हूं फोकस करना बहुत जरूरी है, क्योंकि उनको आप नीचे जाने की जगह उनको आप इजीली आगे धकेल सकते हैं।
हम्म। ओके। हम्म।
तो leadership एक ऐसी चीज है जो बहुत ना इन्नेट है, अंदर से आती है हमारे, और उसको ग्रो करने के लिए बहुत सारे तरीके हैं। हम बच्चों की बात कर रहे थे अभी थोड़ी देर पहले, आप मैं जब बाहर बैठे थे, लेकिन हमें ये समझना पड़ेगा कि क्या आप एक्शंस ले सकते हैं जिससे आप आइडेंटिफाई कर सकें कि वो इंसान लीडर है या नहीं है।
हम्म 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 हम्म।
एक टेक्निक जो मैं शेयर कर सकता हूं कि जब भी आप कोई नया प्रोजेक्ट शुरू कर रहे हैं, आपको लगता है कि किसी में पोटेंशियल है, आप उसको रिस्पॉन्सिबिलिटी देके देखिए।
हम्म।
अगर एक छोटे प्रोजेक्ट को संभाल सकता है, उसमें ग्रोथ ला सकता है, उसमें कुछ ऐसा अचीव कर सकता है जो आपको लगता है अरे वाह ये तो कमाल हो गया, तो वो एक लीडर का दावेदार बनता है।
हम्म हम्म। हम्म।
That's one.
हम्म।
सेकंड, जो आपके टॉप परफॉर्मर है उनको अप्रिशिएट करना कभी मत भूलिएगा, क्योंकि बहुत जल्दी वो भी नीचे फिसल सकते हैं, तो मेरे को उनको छोड़ना नहीं है क्योंकि वो ऑलरेडी मेरे टॉप परफॉर्मर है।
हम्म। हम्म। हम्म।
That's the second. Third, I think the ultimate concept of leadership ना मेरे लिए घूम फिर के इस पे आता है कि ये जंग खुद से है, और खुद से इस जंग को अगर हम लड़ेंगे नहीं, जीतेंगे नहीं, तो हम कुछ भी कर लें हम लीडर नहीं बन सकते।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर मैंने अपने हाथ को इस सोफे पे रखा है और मैं नहीं उठाना चाहता तो आप कुछ भी कर लीजिए, मैं नहीं उठाऊंगा, और अगर मैं चाहता हूं तो मैं उठा दूंगा।
हम्म।
अंगद की टांग की कहानी आती ना रामायण में, मुझे वो याद आती है कि अगर उस टांग को उनको हिलाना होता तो वो एक सेकंड में हिला देते, और नहीं तो नहीं।
हम्म। हम्म हम्म। बिल्कुल।
आई थिंक हनुमान जी की पूंछ की भी कोई कहानी है ऐसी मेरे दिमाग में चल रही है, मेरे को याद नहीं।
<laughs> हाँ हाँ।
तो आई थिंक हम भी वैसे ही हैं कि अगर हम चाहें तो हम कुछ भी हिला सकते हैं, और ना चाहें तो हम अपना हाथ भी ऊपर नहीं उठा सकते।
जी। इसका मतलब ये कि जो नहीं चाहता आप उस पर कितना ही ट्रेनिंग पर पैसा खर्च कर दें, आप उसको एनवायरनमेंट दे दें, कल्चर दे दें, जिसको leadership नहीं बनना, लीडर नहीं बनना, वो नहीं बनेगा।
या या बिल्कुल।
तो ऐसा भी है कि जैसा हम सुनते हैं कि लीडर्स आर नॉट बॉर्न, तो इस पर आपका क्या टेक है?
हम्म
आर लीडर्स एक्चुअली बॉर्न या वो बॉर्न नहीं है, वो बनते हैं?
हम्म हम्म बिल्कुल।
मतलब इस पर आप क्या सोचते हैं?
आई थिंक किसी किसी में ये एस्पेक्ट थोड़ा ज्यादा होता है कि leadership कैपेबिलिटीज शुरू से हैं, पर आई थिंक जब बच्चा पैदा होता है वो तो एक ब्लैंक स्लेट की तरह होता है।
हाँ, हाँ, हाँ।
कोई बच्चा पेट से ये सीख के नहीं आता मुझे लीडर बनना है या नहीं बनना है, leadership क्या होती है, कोई मतलब नहीं है।
हम्म।
सिर्फ एक सेंस ऑफ जॉय होता है जो वो घर में लाता है, जो वो खुद से लेके आता है।
हम्म। हम्म।
उसके बाद जब हम उसके ऊपर डालते हैं ना डिफरेंट डिफरेंट चीजें, उसको क्लास में उसने कुछ बोला, हमने बोल दिया अरे तेरे को कुछ नहीं आता, तू मैथ्स में फेलियर है, तू इधर चला जा, तू उधर चला जा, या सिर्फ अच्छे बच्चों को आगे बढ़ाते हैं टीचर्स, वहां से उनकी वो ट्रेनिंग शुरू हो जाती है।
हम्म। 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 हम्म हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
तो जो टॉप टू परसेंट है या नीचे वाले टू परसेंट है वो वहीं से ट्रेन होने शुरू हो गए हैं।
हम्म।
अब वो करते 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 वो organization में पहुंचते हैं, घिसते हुए बेचारे आए हैं और वो वहीं पहुंच गए। कुछ बहुत जिद्दी होते हैं या कुछ के घर में एनवायरनमेंट बहुत डिफिकल्ट होता, डिफरेंट होता है नितिन, कि उन्होंने कंटेंट ऐसा देखा, उन्होंने माँ बाप ऐसे देखे जिन्होंने उनको हमेशा प्रोत्साहित किया।
हम्म। हम्म। हम्म।
और इसको एक साइंटिस्ट है यूएस में, उन्होंने बहुत अच्छे से डिफाइन किया है, कैरल ड्वेक है उन प्रोफेसर का नाम। वो कहती हैं या तो आपका ग्रोथ माइंडसेट होगा या आपका फिक्स्ड माइंडसेट होगा।
हम्म।
तो मेरे लिए अगर बहुत सिंपल इसको हम करें, जो इंसान ग्रोथ की तरफ बढ़ना चाहता है, हमेशा ग्रो करता रहना चाहता है, दूसरों को ग्रो कराना चाहता है, फीडबैक लेना सीख लेता है, फेलियर में सोचता है कि अब मैं नया क्या करूं, क्या लर्निंग है मेरी, वो ग्रोथ माइंडसेट होता है और वो leadership का एक बहुत बड़ा दावेदार होता है।
हम्म। हम्म।
फिक्स माइंडसेट वाले होते हैं कि आप स्कूल में भी देखेंगे कि अगर मेरे आज नंबर आए हैं चार, तो मैं ऐसा बच्चा ढूंढूं जिसके दो आए हो और घर जाके मम्मी को सिर्फ उसी का बताऊंगा।
हम्म।
उसको कहते हैं फिक्स माइंडसेट, कि मेरे को अपने से ऊपर नहीं देखना, मेरे को अपने से नीचे ही देखना है ताकि मेरे को उससे अच्छा लगे।
हम्म। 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 हम्म।
तो वो फिक्स माइंडसेट है कि उनके लिए leadership थोड़ी मुश्किल हो जाती है।
Make sense. Utkarsh, जैसे हमने अभी बात की leadership, लोग आ, मतलब अगर वो चाहता है तो वो हाथ उठा सकता है, अदरवाइज नहीं उठा सकता। अब ना कई बार ऐसा है कि आदमी है leadership स्किल, आज उसमें leadership स्किल है, organization में पांच लोग काम कर रहे हैं तो पांच में से चार में वो leadership स्किल है, उनको नेक्स्ट लेवल पर लेकर गए, वो भी बढ़े, आज उनके बीच दस बीस तीस लोग काम कर रहे हैं। मगर एक पॉइंट ऐसा आता है जब कुछ लीडर्स इनसिक्योरिटी का शिकार हो जाते हैं। अब उनको डर ये सता रहा है कि यार मैं यहां आ चुका हूं, मैं नीचे नहीं जा सकता, और उसे बचाने के लिए अपनी उस leadership के आ, के थ्रू मिली या however we want to put it, जो मिल गया पोजीशन, उसको बचाने के लिए वो हर वो संभव प्रयास करते हैं जिसमें आने वाले लीडर्स को वो दबाने की कोशिश करते हैं।
बिल्कुल।
तो ये इनसिक्योरिटी जो है, इस पर आपका क्या टेक है? बिकॉज मैं ऐसा देखता हूं कि बहुत सारे पहले तो बहुत सही थे, वो लेवल पर आके पता लगा अरे यार यहां तो इसको तो कुर्सी बजाना पड़ेगा यार। तो इस पर इज इट ट्रू?
या ये बहुत दुख की बात है और ये बहुत सच्ची बात है।
जी।
सी, इनसिक्योरिटी बड़ी नेचुरल है ह्यूमन माइंड में।
हम्म।
हमें लगता है कि अब हम इस लेवल पर पहुंच गए तो यहाँ से नीचे तो जा ही नहीं सकते, अब सिर्फ या तो ऊपर जाएंगे या कम से कम यहाँ तो अटके ही रहे ना।
हाँ हाँ। जी।
और उस चक्कर में हम दूसरों की ग्रोथ रोक देते हैं।
हम्म।
वो इंसान लीडर नहीं है। सबसे पहले तो ये क्लियर करना बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर आप इस स्टेट पर आ गए हो जहां आप इनसिक्योर हो रहे हो, जहां आप ये सोच रहे हो कि दूसरा इंसान ग्रो ना कर पाए क्योंकि मुझे यहीं अटके रहना है, तो वो leadership नहीं हो सकती।
हम्म। हम्म।
उस केस में आई थिंक जो पीछे जो लोग हैं नीचे हैं जिनको ग्रोथ नहीं मिल रही है, उनको मैं दो आइडियाज देना चाहूंगा।
हम्म।
एक आइडिया, अपने बॉस का एक बढ़िया सा रिज्यूमे बनाओ और उसको सारे नौकरी वेबसाइट पर डाल दो।
हम्म। हम्म।
आई एम प्रीटी श्योर उनको बहुत जल्दी एक अच्छी नौकरी मिल जाएगी और वो आपके रास्ते से हट जाएंगे।
<laughs>
<laughs> और अगर अगर ये नहीं चलता तो आप खुद दूसरी नौकरी ढूंढ लो या खुद कहीं और चले जाओ, क्योंकि उनको उनकी उस इनसिक्योरिटी को चेंज कराने के लिए मैं कह सकता हूँ कि उनको कोचिंग कर दो, उनको फैसिलिटेशन कर दो, उनके लिए एक वर्कशॉप कर दो, वो सब करेगा काम on a long term, right?
जी। हम्म।
But उस पर जाने से पहले मैं नीचे वाले एम्प्लॉयज को ये एडवाइस जरूर दूंगा, जरूर दूंगा।
And what would be the advice for the owner if the owner is able to see that this person is stopping the growth, growth of future leaders?
या या या
मगर ये मतलब बड़ा मेहनती आदमी है, काम बहुत करता है, लेकिन बस इनसिक्योरिटी का शिकार है और लीडर नहीं बनने दूंगा, तो क्या करना है एज ए ओनर उसका उसको क्या करना है?
जी जी या एब्सोल्युटली। सो टाइम इन्वेस्ट करना पड़ेगा ओनर को, या तो खुद या उसको ऐसे रिसोर्स लाने चाहिए कंपनी के अंदर जो उस इनसिक्योरिटी को समझ सके।
हम्म हम्म हम्म
सी, हम सबकी जो इनसिक्योरिटी हो या हमारा फियर हो या हमारा लैक ऑफ कमिटमेंट हो या हमारा लैक ऑफ ओनरशिप हो, किसी भी एट्रीब्यूट की हम बात कर लें, वो घूम फिर के अगर हम मैं पांच बार मैं लोगों को कहता हूं कि पांच बार आपसे अपने अपने आप से पूछो, why is this happening?
जी। हम्म
So मेरे को इनसिक्योरिटी हो रही है, क्यों हो रही है?
हम्म। हम्म
क्योंकि मैं यहां तक पहुंच गया हूं, मैं इससे नीचे नहीं जाना चाहता। ऐसा क्यों है? तो कुछ और सोचेंगे, वो बोलेंगे कि मुझे ऐसा लगता है कि इसके ये बिहेवियर से मेरे को हटा दिया जाएगा।
हम्म।
और फिर उन वाइज में सच ढूंढो, क्योंकि बहुत बार होता है ये इनसिक्योरिटीज मनगढ़ंत हो जाती हैं, अजम्पशंस हो जाती हैं।
हम्म। हम्म हम्म
तो अब हम ये उस डोमेन में चले गए कि हम उस इंसान को कोच करने की कोशिश कर रहे हैं।
हम्म
कोचिंग का पहला मकसद ये है नितिन कि अल्टीमेटली आंसर आपसे आना पड़ेगा, क्योंकि अगर आपको समझ आ गया कि मेरी इनसिक्योरिटीज गलत है, अजम्पशंस है, तो आप उसको चेंज कर लोगे।
ट्रू। हम्म।
अगर कोई बाहर वाला आके कहेगा कि नितिन आपकी इनसिक्योरिटीज गलत है, तो आपको कहेगा तुम्हें क्या पता, मेरी है ना, वो अंदर से नहीं आएगा।
हम्म वो अंदर से निकलना। So then there is a need to coach that person.
Exactly, exactly
समझ में आती है बात आपकी Utkarsh. मुझे एक कंफ्यूजन है, उसको मिटाइए।
जी।
ये क्या डिफरेंस है leadership और मैनेजमेंट में?
हम्म
क्या एक अच्छा मैनेजर ऑटोमेटिकली एक अच्छा लीडर है, या एक अच्छा, मतलब कुछ डिफरेंस है इसमें?
हम्म हम्म
मैं समझना चाहता हूं कि leadership, management, manager, leader, is it same, is it different?
बिल्कुल। Again सरल शब्द और हाई आरओआई के साथ। सी, मैनेजर वो होता है जो काम अच्छे से मैनेज कर सकता है, डिलीवरेबल सारे पूरे हो जाएंगे, आपका टाइम टू टाइम जो काम करना है, क्लाइंट डिलीवरेबल्स हैं, रिपोर्टिंग है, सब कुछ परफेक्ट होगी, वो एक अच्छा मैनेजर कर सकता है।
Hmm हम्म
अच्छा लीडर क्या करता है कि उस सबको करने के बाद भी उसको ट्रांजैक्शनल नहीं छोड़ता।
leadership को गहराई पे ले जाता है। कहने का मतलब यह है कि अगर आप लीडर के साथ काम कर रहे हैं तो आपको हर रोज लगेगा कि मैं कितना अच्छा एम्प्लॉय हूं इस कंपनी का, मैं आगे बढ़ सकता हूं, मैं और ग्रो कर सकता हूं, मैं कुछ नया कर सकता हूं। और वो लीडर कभी आपकी ग्रोथ को रोकेगा नहीं, वो आपको हमेशा नज करेगा to be better, to do better. जब मैनेजर होते हैं, मैनेजर बहुत अच्छा काम करते हैं, कोई कमी नहीं है उनके काम में, बस वो दूसरों को ग्रो करने में कभी स्लो हो जाते हैं या तो, या फिर वो उनको उस लेवल पर एक एक अपनापन, जो सेंस ऑफ बिलोंगिंग की मैं बात कर रहा था, वो बिलोंगिंग नहीं दे पाते।
हम्म।
तो यही फर्क है मैनेजमेंट और leadership में। एंड I think बहुत बड़ा एक लेयर है, इसको लोग हार्ड स्किल्स और सॉफ्ट स्किल्स में डिवाइड करते हैं नितिन, बट मुझे लगता है कि सॉफ्ट स्किल्स को एक तो लाइफ स्किल्स नाम दे देना चाहिए। एक अच्छा मैनेजर अगर बहुत अच्छे से अपने इमोशनल इंटेलिजेंस को बढ़ा ले, अपनी लिसनिंग स्किल्स को बढ़ा ले, अपने कम्युनिकेशन को बढ़ा ले, अपनी ability to connect with the other person बढ़ा ले, उनको डेवलप करने, कोच करने और मेंटरिंग को समझा ले, तो वो लीडर बन जाता है। और जब वो लॉन्ग टर्म तक ये करते हैं, एक दो महीने नहीं, छह महीने नहीं, एक साल नहीं, दस साल, पंद्रह साल, बीस साल, तो वो ऐसे ग्रेट लीडर्स बन जाते हैं जिनको दुनिया याद रखती है।
इसका मतलब ये भी है कि जैसे स्टार्टअप कल्चर बहुत पॉपुलर है across the globe, specially in India, तो व्हाट डू यू से, जो स्टार्टअप ओनर्स हैं, क्या वो स्टार्टअप्स ज्यादा अच्छा परफॉर्म करते हैं जिनके ओनर्स में leadership है, बहुत ज्यादा सेल्फ सेंटर्ड नहीं है, सिर्फ अपने प्रॉफिट की नहीं सोच रहे, वो ज्यादा, मतलब किस तरह के लोग ज्यादा सक्सेसफुल आपको लगता है कि हैं स्टार्टअप्स में, या if I put it in other words कि क्या suppose I am in a job and I and I see that I am doing fairly well, मैं रोल्स में ग्रो कर रहा हूँ, leadership लेवल्स पे भी जा रहा हूँ, I have this skill that I can get into startup, start something on my own, क्या क्या ये कनेक्टेड है दोनों चीजें?
जी। हम्म। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
तो क्या जो स्टार्टअप फाउंडर्स में leadership skills की ज्यादा जरूरत है, इस पर आप क्या कहते हैं?
सो, पहले क्वेश्चन का answer absolutely. I think वो स्टार्टअप्स जिनके जो लीडर्स हैं बहुत ही थॉटफुली कल्चर को क्रिएट कर रहे हैं, उनके स्टार्टअप्स की ग्रोथ हमेशा थोड़ी बेटर होगी।
Okay. हम्म जी।
Ultimately product market fit, business की अंडरस्टैंडिंग, मेंटर्स कौन रहे, फंडिंग कहां से आई, एनवायरनमेंट क्या है, वो सब बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं। बट मैं उन फाउंडर्स के leadership skills को, उनकी कल्चर बिल्डिंग एबिलिटीज को बहुत हाईली रेट करूंगा। और एक बहुत एग्जाम्पल जो मैं जोमैटो का देखता हूँ, दीपिंदर गोयल की मैं कई बार इंटरव्यूज देखता हूँ, इतनी बढ़िया बात करते हैं वो कि जो उन्होंने कल्चर क्रिएट किया, उन्होंने किताब भी लिखी है, इसमें कल्चर क्रिएट किया है जोमैटो का, वो बहुत अर्ली डेज से एक कंपैशन ड्रिवन, एक केयरिंग कल्चर, एक ऐसा कल्चर जो हाईली ड्रिवन कल्चर था।
जी। हम्म हम्म।
और आज हम देख रहे हैं कि सारे चार पांच बार आई थिंक उनका ऐसा स्टेज आया है जब कंपनी बैंकरप्ट हो सकती थी, बट वो हर बार उभरे हैं। तो एक बहुत प्राइम एग्जाम्पल है। तो ये पहली चीज। आपको जो दूसरा क्वेश्चन है नितिन, आई थिंक अगर किसी को ऐसा लग रहा है कि वो ग्रो कर रहा है और उसकी अच्छी स्किल्स हैं, वो अपने स्टार्टअप में बहुत आगे बढ़ गया है, over the three four five years उसने ग्रोथ देख ली है, और अगर उन्हें लगता है कि अब टाइम आ गया है अपना कुछ शुरू करने का, तो वो एब्सोल्युटली करना चाहिए।
हम्म। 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 हम्म।
उसमें मैं आपको ये भी बता सकता हूँ कि अगर अच्छे स्टार्टअप लीडर्स के साथ आप काम कर रहे हो तो वो स्टार्टअप लीडर्स आपको खुद कहेंगे कि तू कर और मैं तेरे साथ हूं, क्योंकि वो ये सोच के अल्टीमेटली हम पाई को बड़ा कर रहे हैं ना, इंडिया का आज एनवायरनमेंट इतना थ्राइविंग है इस चीज में, क्योंकि जितने भी स्टार्टअप्स बने हैं पिछले दस साल में और बन रहे हैं, वो सब ड्रिवन है इंडिया में और बिजनेस लाने के लिए और फंडिंग लाने के लिए, एम्प्लॉयमेंट हाई करने के लिए।
हम्म। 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 हम्म।
And it's a it's a vicious cycle. अब उसको वर्चुअस बनाना है कि वो ऊपर जाए या विशियस बनाना है नीचे जाए, वो लीडर्स का काम है।
हम्म। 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 Utkarsh, क्या डिफरेंस देखते हैं आप? You are based in Australia, है ना?
जी
आप बहुत सारे ग्लोबल लोगों के साथ काम करते हैं, you are also coaching people in India.
जी ji Ji
Do you find any difference कि लोगों में, बाहर के लोगों में, हमारे इंडियन के अंदर कोई डिफरेंस पाते हैं आप with under this umbrella of leadership and all of these skills?
जी जी Beautiful. ये आप बहुत बड़ा पेंडोरास बॉक्स खोल रहे हैं, मेरे को ये कॉन्वर्सेशन बहुत पसंद है। सी, मैं तेरह घंटे की फ्लाइट लेके इंडिया इसलिए आता हूँ और पांच दिन के लिए आता हूँ। मैं लास्ट संडे शाम को लैंड किया, आज मेरी रात की फ्लाइट है, क्योंकि मेरे को यहाँ से बहुत प्यार है।
Okay.
जो एनर्जी आप यहाँ के लीडर्स में देखते हैं, यहाँ के फाउंडर्स में देखते हैं, यहाँ के एम्प्लॉयज में देखते हैं जो हायर परफॉर्मिंग रीजन में है, वो कमाल की है।
Hmm
उनको हर रोज लगता है कि वो भारत के लिए कुछ बड़ा बना दें, वो भारत के लिए ये प्रॉब्लम सॉल्व कर दें, वो प्रॉब्लम सॉल्व कर दें, एजुकेशन की, इसकी, उसकी।
hmm
इट्स अमेजिंग जिस लेवल पर यहाँ पर लोग काम कर रहे हैं।
hmm
ऑन द अदर हैंड, हर कल्चर के ना अपने नुआंसेस हैं।
hmm
इंडिया का कल्चर एक बहुत डिफरेंट स्टेजेस से गुजरा है पिछले कुछ दस बीस सालों में, uh, चाहे वो पॉलिटिकली हो, चाहे वो फाइनेंशियली हो, चाहे वो अपॉर्चुनिटीज के वे में हो, तो ये ग्रोइंग कल्चर है। जो बाहर की कंट्रीज हैं वो थोड़ी डेवलप्ड स्टेज में है, तो उनकी कल्चर की जो समझ है, उनके जो स्टार्टअप फाउंडर्स की समझ है, वो थोड़ी सी डिफरेंट है। यूएस में ऑन द अदर हैंड मैं देखता हूँ कि वहां पर एनवायरनमेंट अभी बहुत शिफ्ट हो रहा है।
hmm
आप इतनी बड़ी बड़ी टेक कंपनीज को देखो, वो सब ले ऑफ कर रहे हैं। अभी इंटेल ने किया, उससे पहले गूगल ने भी सोचा। लास्ट टाइम मैं देख रहा था कि करीबन चार साढ़े चार लोगों को लोगों को पिछले दो तीन साल में ले ऑफ कर दिया गया है। तो वहां पर ना वो एक बहुत बड़े ग्रोथ स्पर्ट से जा चुके हैं, लेकिन अब वो ऐसी स्टेज पे जहां पे उनको स्टेबिलिटी चाहिए।
hmm hmm
आई थिंक इसलिए उनका एनवायरनमेंट बिल्कुल अलग है। तो वहां पर जब मैं कोच करता हूँ तो मेरे पास बहुत लोग आते हैं जो जॉब चेंज को, ले ऑफ को, एंजाइटी को, कि मेरे एनवायरनमेंट से मेरे पे इतना असर आ रहा है कि कंपनी कहती है सत्तर घंटे काम करो नहीं तो मुश्किल है तुम्हारा यहाँ टिकना, और हाई परफॉर्मिंग हो रहे हैं, तो वो दिखता है।
okay. Okay.
जब मैं ऑस्ट्रेलिया में लोगों को करता हूँ तो वहां पर उनको बैलेंस स्ट्राइक करने का बहुत शौक है।
Hmm
वो कहते हैं कि फ्राइडे शाम को तो बियर पीने का टाइम हो गया, इस टाइम कौन काम करता है, तो वहां पर वो वाला कल्चर भी है।
hmm hmm
एंड सो सब मिक्स है।
hmm
सो हमारी जो जो ग्रोथ स्ट्रेटजीज हैं over the years as a culture, as a country, वो आई थिंक रिफ्लेक्ट होती है हमारे लीडर्स में भी।
हम्म तो कैसा फ्यूचर देख रहे हैं आप इंडिया का, considering and looking at the pipeline of leaders specially in corporates?
हम्म जी, गुड क्वेश्चन नितिन।
Future आपको ब्राइट लग रहा है?
टाइम क्या हुआ है? आपने फोन पे देख के बताइए मुझे।
टाइम हुआ है लगभग बारह बजे।
बारह बजे, बारह बज के सात मिनट पे नितिन हम क्या बात कर रहे होंगे और आप क्या सोच रहे होंगे?
हम्म पॉडकास्ट की और आगे का जो क्वेश्चन है,
एग्जैक्ट बात चाहिए मुझे।
Next question.
Next question, but वो क्वेश्चन अभी नहीं पता हमें, फ्यूचर हमें नहीं पता नितिन।
हाँ, ट्रू। हाँ।
ये फ्यूचर का जो कॉन्सेप्ट है ना, मुझे थोड़ा खराब लगता है।
हम्म, हम्म।
एंड कारण उसका ये है कि हो सकता है यहाँ से जाते हुए फ्लाइट में मेरी डेथ हो जाए, and I am very comfortable saying, saying that, क्योंकि मुझे नहीं पता कि वो लास्ट मोमेंट मेरी लाइफ की कब है, मुझे नहीं पता कि फ्यूचर में क्या होना है।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। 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 हम्म।
मैं प्लान करके चल रहा हूँ कि मेरे को इस हफ्ते इतनी मीटिंग्स करनी है, ऐसा करना है।
हम्म।
The planning is very important, but predicting the future is not possible.
hmm, Hmm.
So इसलिए आज की बात करते हैं और अभी की बात करते हैं। जो लीडर्स बनेंगे वो होपफुली फ्यूचर को अच्छी तरफ ही लेके जाएंगे।
<laughs> गुड टू गो। आपने बात की भविष्य की, है ना?
जी।
एआई आजकल, अ, सब चीज एआई के थ्रू हो रही है और बहुत ही, अ, इनक्रेडिबल लेवल पर ह्यूमंस रिप्लेसमेंट की तरफ चीजें जा रही है।
हम्म,
इसमें अब फ्यूचर के पर्सपेक्टिव से क्या Leadership Skills और किस तरह की leadership आप देखते हैं कि भविष्य कैसा होने वाला है?
ब्यूटीफुल। एआई एक ऐसी बस है जिसको अगर आपने मिस कर दिया तो मेरे हिसाब से एक अंडर सर्विस कर रहे हैं आप खुद के लिए, क्योंकि हमारे अपने काम में हम कंटेंट क्रिएशन में, प्रपोजल्स बनाने में, कंटेंट क्रिएट करने में, वर्कशॉप्स के लिए एआई को बेतहाशा रूप से यूज कर रहे हैं।
जी। हम्म, हम्म,
सो आई थिंक उसको यूज करना तो हाईली क्रिटिकल है।
हम्म, हम्म,
अब हम जब बात करते हैं कि एआई रिप्लेस कर देगा ह्यूमंस को, आई थिंक घूम फिर के एक ऐसी जगह आनी चाहिए, मेरा ये सपना है, अगेन फ्यूचर में प्रिडिक्ट नहीं कर सकता, पर मेरा सपना है कि ह्यूमंस को पच्चीस, अ, सत्तर घंटे या दिन के दस बारह घंटे काम करने की जरूरत नहीं होनी चाहिए।
हम्म,
There should be smart machines who get the work done and then the resource फिर भी उतने ही बढ़िया रहे हम सबके लिए कि हम सब थ्राइव कर सके।
हम्म, हम्म,
अल्टीमेटली जो टाइम हम सेव कर पाएंगे, आई थिंक रिप्लेसमेंट तो बहुत बड़ा शब्द है नितिन।
ओके।
ह्यूमंस को रिप्लेस करना बहुत मुश्किल काम है, क्योंकि हमारी जो एम्पैथी है, हमारी जो प्रॉम्प्ट देने की एबिलिटीज है, हमारी जो सोचने की एबिलिटीज है, उस पर पहुंचने में भी एआई को समय लगेगा। अगर ऐसा कोई दिन आ गया कि एआई ने ह्यूमंस को रिप्लेस करना शुरू कर दिया तो वो थोड़ा सा आई थिंक डिफिकल्ट हो जाएगा सोसाइटी के लिए एज अ होल। इसमें एक एग्जाम्पल मैं देना चाहूंगा कि ये जो सेल्फ ड्राइविंग कार्स की हम बात करते हैं, आज से कुछ और बहुत अच्छी प्रोग्रेस हो रही है इस पे, अगले पांच दस साल में सेल्फ ड्राइविंग कार्स नॉर्मल हो जाएंगी, तो जितने भी ड्राइवर्स हैं हमारे, ऊबर हो, ओला हो, या जितनी भी कंपनीज के ग्लोबली हैं, उन सबको एम्प्लॉयमेंट देना बहुत मुश्किल काम हो जाएगा।
हम्म, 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 हम्म।
तो अगर ऐसी कोई स्टेज आती है जब टेक्नोलॉजी ह्यूमंस को रिप्लेस कर देती है, तो कोई बहुत नई इनोवेशन कोई लीडर करेगा जो उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सके।
मगर क्या ये स्किल्स रेलेवेंट रहने वाली है?
I think the skills of empathy, the skills of emotional intelligence, the skills of understanding each other, the skills of listening, the human to human touch, the human connection, वो टेक्नोलॉजी का रिप्लेस करना बहुत मुश्किल।
The human to human touch, या
एंड मैं दिल से चाहता नहीं हूं कि कभी वो हो, वो एक फियर कह सकते हैं आप मेरा, बट अगर वो किसी दिन हो गया तो वो अच्छा दिन नहीं होगा ह्यूमैनिटी के लिए। या
<laughs> राइट। तो जैसे आजकल ना नॉइज बहुत है। आप फोन को उठाइए, सोशल मीडिया पर आप अगर leadership की बात करें, एक आदमी कहता है ये करना चाहिए, दूसरा इमीडिएटली कहता है ये किया तो आप थोड़ी लीडर हैं, है ना?
जी।
तो मतलब बड़ा ही विरोधाभास जबरदस्त है।
बिल्कुल।
अब ऐसे में इतना नॉइज है तो कभी समझ नहीं आता कि मैं जो कर रहा हूं वो मैं सही कर रहा हूं कि मैं गलत कर रहा हूं, क्योंकि मैं उसको ढूंढूं कि मुझे ये काम करना चाहिए तो उसके दस रीजन भी मिलेंगे, और नहीं करना चाहिए उसके भी दस रीजन मिलेंगे।
हम्म। बिल्कुल।
<laughs> तो मैं क्या करूं, मैं इस नॉइज को कैसे हैंडल करूं?
बिल्कुल। ये जो नॉइज है ना, आ, देखिए नॉइज इतनी स्ट्रांग है कि उसको ओवरकम करने के लिए या उससे अपनी ट्यूनिंग को इम्प्रूव करने के लिए बहुत एफर्ट लगता है। एंड अगले दो तीन मिनट में थोड़ी गहराई पे जाने वाला हूं।
जी।
अल्टीमेटली मुझे ये लगता है कि जो आंसर्स हैं वो हमारे अंदर छुपे हुए हैं, उन आंसर्स को बाहर निकालने की कैपेबिलिटी हमारी है।
हम्म।
तो मेरा ये मानना है कि जब भी नॉइज आप सुनते हैं ना, उस नॉइज से खुद को दूर करना पहला स्टेप होगा आपको समझने के लिए कि आप क्या चाहते हो। नॉइज में बैठ के मैं शांति चाहूं तो मैं बेवकूफ हूं, ऐसा नहीं हो सकता।
हम्म।
तो मैं एक रूल अपने कोचीज को देता हूं, two percent rule.
Okay.
What is two percent of twenty four hours?
Okay.
Drum roll करते हैं और आंसर देते हैं अट्ठाईस मिनट।
ठीक है।
अट्ठाईस मिनट दिन में खुद के साथ बैठना सीखो, बिना फोन के, बिना टेक्नोलॉजी के।
हम्म।
जरूरत हो तो एक डायरी रख लो, उसको भी छोड़ दो।
हम्म।
उस अट्ठाईस मिनट में जस्ट अपने थॉट्स को ट्यून होने दो यूनिवर्स से। इतनी बार मैं सुनता हूं ए आर रहमान जैसे लोग या आर्यभट्ट जैसे लोग या ऐसे लोग जो कहते हैं कि यूनिवर्स मुझे ये आंसर दे रहा है और मैं तो लिख रहा हूं, यूनिवर्स मुझे ये म्यूजिक दे रहा है और मैं तो बोल रहा हूं।
हम्म।
आई थिंक उस ट्यूनिंग पर आने के लिए हमें अट्ठाईस मिनट मिनिमम देने चाहिए खुद को समझने के लिए। जब आप अपने थॉट्स को समझना शुरू करोगे, जब आप समझोगे कि ये नॉइस सही नहीं है, मेरी अजम्पशंस हैं, झूठ है, तब आप उसके बारे में कुछ भी कर पाओगे। ये स्टेप वन। स्टेप टू, आपको चाहिए कंपस। जैसे अगर हम पहाड़ों में कहीं खो जाएं तो कंपस से हम देखते हैं कि नॉर्थ स्टार कहाँ है, नॉर्थ, और उस डायरेक्शन में हमें जाना है। आपको अपने लिए वो कंपस बनाना सीखना पड़ेगा। अब कंपस का मतलब क्या है? गांधी जी को हम देखते हैं, राइट? हम अगर उस बात पे भी अच्छाई भी कर सकते हैं, बुराई भी कर सकते हैं, पर वो कंपस में उनके हम नॉन वायलेंस को एक बहुत बड़ा पहलू बोलेंगे।
हम्म।
हम स्टीव जॉब्स को देखते हैं तो इनोवेशन बहुत बड़ी बात बोली उन्होंने, राइट?
हम्म। हम्म।
हम सबके कंपस में कुछ ना कुछ बना हुआ है।
जी।
आपको बैठकर ये पूछना है कि मेरे कंपस का डिजाइन क्या है, एंड टू एलैबोरेट आपको अपनी वैल्यूज का पता लगाना है कि मेरे जीवन की क्या गाइडिंग प्रिंसिपल्स हैं जो नॉन नेगोशिएबल हैं। जब मैंने अपने लिए एक्सरसाइज करी थी तो मैं आठ वैल्यूज पे आया नहीं और मैंने करते करते उनको पांच में कन्वर्ट कर दिया। पहली वैल्यू डिसिप्लिन।
अगली वैल्यू एक्सेलेंस, तीसरी वैल्यू फ्रीडम, चौथी लव और पांचवी ग्रोथ। अब इन पांच के चलते अगर मैं आज इस पॉडकास्ट पे टाइम पे नहीं आता हूं तो डिसिप्लिन गया। अगर मैं यहां पर बैठ के पूरी अपनी जान से आपके लिए, आपको इस कॉन्वर्जेशन में, आपके लिसनर्स के लिए, हमारे लिए नहीं प्रेजेंट होता हूं तो लव कहाँ है, एक्सेलेंस कहाँ है? अगर मैं फ्री नहीं होता कि अगर आप मेरे को पहले बोलते हो उत्कर्ष हम यही चार बातें करेंगे, ऐसे ही करेंगे, तो फिर इस कॉन्वर्जेशन का फायदा क्या है, राइट?
हम्म,
एंड इससे अगर आप और मैं ग्रो नहीं कर रहे हैं तो अगेन क्या फायदा है? तो जब भी मेरी लाइफ में कोई भी क्वेश्चन आता है, कोई भी डिफिकल्टी आती है, कोई भी ऐसा स्टेट आता है मुझे लगता है कि मैं कर क्या रहा हूँ यार जिंदगी में, तो मैं इन पांच वैल्यूज को पकड़ लेता हूँ। और अगर इन पांचों पे टिक लगता है तो मैं समझ जाता हूँ कि मैं सही डायरेक्शन में लाइफ जी रहा हूँ और मुझे कुछ चेंज करने की जरूरत नहीं है। तो create that space, create a set of values और उनको लेके आगे बढ़ जाओ, क्योंकि ये खुद की जो जंग है, अगर ये खुद की जंग हम जीत गए तो बाकी सारी जंग तो बहुत आसान हो जाती है।
ब्यूटीफुल। मेरे दो क्वेश्चन है।
जी।
पहला ये कि अपनी वैल्यूज को आइडेंटिफाई कैसे करना है।
बिल्कुल।
मैं अगर लिस्ट बनाने बैठूं, क्योंकि इतना मैं क्लटर एब्जॉर्ब कर चुके हैं हम, तो ऐसा लगता है कि यार ये भी होना चाहिए और ना पता है वो भी होना चाहिए और ये भी होना चाहिए।
जी।
जैसे आपने पांच बताए तो शायद हम पचास की लिस्ट बना बैठेंगे।
जी। जी।
तो वो, वो इम्पॉसिबल है कि हम हर हर डिसीजन में पहले ये आइडेंटिफाई करें, वहां पचास तो ज्यादा हो गए।
बिल्कुल।
वो कोर, बिकॉज आपने कोर वर्ड यूज किया, इसको आइडेंटिफाई कैसे करें, मुझे एक तो ये जानना है आपसे, है ना।
जी। ब्यूटीफुल, ब्यूटीफुल।
और दूसरा ये जानना है कि कंपैरिजन खा जाता है।
हम्म।
कंपैरिजन ऐसे खाता है कि यार आ, मैं अपनी वैल्यूज पे लगा रह गया और वो देख मेरा दोस्त कहां पहुंच गया, उसने तो कोई वैल्यू पे ध्यान नहीं दिया, उसके दो मिलियन फॉलोवर हैं, उसका पांच सौ करोड़ का बिजनेस है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
तो एक तो वो कंपैरिजन एंजाइटी, और पहला मुझे कोर ढूंढना कैसे है, दूसरी बात ढूंढ भी लिया तो फिर मैं इस एंजाइटी से कैसे डील करूं, रोशनी डालिए।
हम्म। हम्म। एक्सीलेंट। बहुत ही बहुत ही पर्टिनेंट क्वेश्चंस पूछ रहे हैं आप। एग्जाम्पल मेरे दिमाग में क्या आ रहा है, कई बार जब मैं खुद को इंट्रोड्यूस करता हूँ ना, ऑस्ट्रेलिया में बात कर रहा हूँ या यूएस में, तो मैं कहता हूँ hi I am Utkarsh Narang, father of two, husband to one. तो लोग हंस पड़ते हैं, हस्बैंड टू वन क्यों मेंशन किया उत्कर्ष, हमें तो पता है, राइट। आज बीस साल हो गए मैं और मेरी वाइफ साथ हैं, राइट। एक ही लड़की है वो, एक ही लड़का हूं मैं, लड़कियां तो बहुत सारी हैं, लड़के भी बहुत सारे हैं, मैं क्यों नहीं इधर उधर भागा, right. I stayed the path, right. So कहना मैं ये चाहता हूं कि कर्टेल तो खुद ही करना पड़ेगा ना। मैं ये सोच सकता हूँ यार उसने उससे शादी करी, वो देखो वो तो फंस गया अमेरिका, मैं साला यहीं रह गया, राइट। उसकी गर्लफ्रेंड वो बनी तो वो घूम रहा है मर्सिडीज में, मैं कमला नगर में छोले भटूरे खा रहा हूँ, right. I can think like that.
जी।
So अगर आप ऐसे ही सोचते रहेंगे तो फिर तो शांति मिलनी ही नहीं है, उसको छोड़ ही देते हैं, राइट।
ठीक है, ठीक है
अब आप जो पूछ रहे हैं रिकग्नाइज कैसे करें वैल्यूज को, इसको बड़ा सिंपल करते हैं।
जी जी। So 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 going before going to the core values, मतलब आप ये कह रहे हैं कंपैरिजन रोक दो।
पिज्जा खाया आपने? जी जी हाँ जी, कंपैरिजन रोक दो, बिल्कुल
आप यूनिक हो, आपकी लाइफ यूनिक है, आपके सर्कमस्टांसेस यूनिक है, सो जो कंपैरिजन का तो सवाल ही नहीं उठता।
एग्जैक्टली, सवाल नहीं उठता, बिल्कुल।
तो क्या ये सही है? ओके, नाउ मेक सेंस, ठीक है।
सारा क्वेश्चन है आप कर क्या सकते हो।
हम्म,
You have to learn to do action in life.
Hmm,
Comparison will not give you anything.
Hmm,
Comparison अगर करना है तो खुद से करो।
हम्म, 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 हम्म,
आज सैटरडे को क्या मैं फ्राइडे से बेटर हूं, क्या मैं पिछले महीने से बेटर हूं, जनवरी 1 से आज क्या मैं बेटर हूं।
हम्म,
बड़ी बड़ी हम रेजोल्यूशंस बना लेते हैं फर्स्ट वीक में कि 2024 में तो आग लगा देंगे, आधा 3 महीने बीतते हैं, फिर हम 2025 की वेट करते हैं।
हम्म, ठीक बात है, ठीक,
कुछ ऐसे भी होते हैं जो अक्टूबर 1 को कहते हैं 100 डेज लेफ्ट इन 2024, आज बदल दो जिंदगी।
जी,
ऐसे नहीं बदलती जिंदगियां।
ठीक बात है।
आप नितिन रोज ब्रश करते हैं सुबह शाम, क्यों?
हम्म, बिल्कुल। हम्म, हम्म।
क्या होता है ब्रश करने से?
It has developed as a habit, करते जा रहे हैं, करते जा रहे हैं, करते जा रहे हैं। अच्छा, इसकी परवाह नहीं कि Utkarsh करते हैं कि नहीं करते, मैं तो कर रहा हूं।
तो बाकी चीजें क्यों? एग्जैक्टली, मैं तो कर रहा हूं, तो फिर बाकी चीजों में ऐसे क्यों नहीं हो सकते?
<laughs> जी हाँ, ठीक बात जी।
2 टाइम ब्रश करने से मेरे दांतों को कुछ नहीं होता। अगर मैं एक दिन ना करूं और मैं बोल दूं कि आज क्या ब्रश करना बंद कर रहा हूं, तो दांत गिर जाएंगे।
हम्म, कुछ नहीं होगा जी।
But I still brush my teeth every day.
जी,
सुबह शाम वहीं खड़े होके वही पेस्ट कोलगेट का ले लेके ले लेके कर रहे हैं ब्रश।
ठीक बात है, ठीक बात।
तो लाइफ में भी ऐसे ही सीखो ना कि रेस तुम्हारी खुद से है, अपने दांतों से है, पड़ोसी से नहीं है।
हम्म, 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 हम्म,
पड़ोसी के दांत थोड़ी चेक करेंगे जाके कि तेरे दांत किस कंपनी के, बीएमडब्ल्यू के लगवाए हैं क्या। बट हम बाकी सारी चीजों में ये करते हैं।
ठीक बात है, Make sense, make sense, हाँ, okay, and what about the core thing?
So that has to stop, there is no point. On the core thing, pizza खाया आपने कभी?
हम्म, बिल्कुल।
राइट? सो पिज्जा एक लेते हैं, आप अपनी डायरी पर एक सर्कल बनाइए, समझिए एक बहुत बढ़िया पिज्जा है, उसको 8 स्लाइस में डिवाइड कर दीजिए।
हम्म, हम्म,
अब आपके पास 8 ही अपॉर्चुनिटीज है, जितनी देर लगानी है आप लगाओ, लेकिन वो 8 वैल्यूज ही लगा सकते हो आप।
हम्म, हम्म,
वैल्यूज आती कैसे? सिंपल, चैट जीपीटी को बोलो give me a list of 200 top values that I should have in life.
हम्म, Okay, जी,
200 आ जाएंगे सामने, 100 मांगनी है 100 मांगो, 200 मांगनी, जितना आपका मन है। एआई को ले आए हम।
जी, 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 जी,
अब उन लिस्ट ऑफ वैल्यूज में से आप सोचो कि मेरी 8 क्या है, और उस क्वेश्चन को आंसर करने से पहले बचपन से देखना शुरू करो अपनी जिंदगी के बारे में।
ओके,
जब आप बता रहे थे आपका बेटा टेनिस खेल रहा है, जब मैं टेनिस खेलने जाता हूँ मैं अपने मैच के लिए लेट होता हूँ?
जी, हम्म, हम्म, हम्म,
नहीं, टाइम पे पहुंचता हूँ। जब मैं बड़ा हुआ कॉलेज में पढ़ाई करते हुए, ये किया मैंने ऐसे, ये चीज मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, मेरे सारे डिसीजन मेरी फैमिली के लिए ड्रिवन है, मैं ऐसे सोचता हूँ, वो करता हूँ।
हम्म, हम्म।
थोड़ा सा रिफ्लेक्ट करो एंड फिर उन 8 वैल्यूज को भरो।
Utkarsh, इसमें एक बात मुझे ये समझनी है कि अपनी स्ट्रेंथ पर फोकस करूं, मैं किसमें अच्छा हूं, वो मेरी कोर वैल्यूज में ऐड होंगे, या जो, जो मेरी वीकनेसेस हैं जिन पर मुझे अच्छा बनना है उसको मुझे अपनी कोर वैल्यूज।
हम्म, हम्म,
एग्जांपल, मैं सुबह लेट उठता हूं, अब ये मेरी स्ट्रेंथ तो नहीं है, मगर मैं लेट उठना चाहता हूं, तो मतलब उसमें मुझे कुछ कोर उसमें डालना है, तो फोकस करूं अपनी स्ट्रेंथ पे या अपनी वीकनेस पे।
बिल्कुल, ब्यूटीफुल। मेरे को इतना मजा आ रहा है नितिन इस कॉन्वर्सेशन में, और मैं एक इनवॉइस आपको भेज दूंगा कि कोचिंग सेशन आपके लिए हो रहा है।
<laughs> नहीं, ये पॉडकास्ट का पॉडकास्ट का जो सबसे बड़ा बेनिफिट मेरे लिए है वो है free coaching for me.
<laughs> बड़े पर्टिनेंट क्वेश्चन है। <laughs> I agree, I agree, love that, love that, excellent.
<laughs> ji Ji ji.
Uh, मेरा क्वेश्चन अपने कोचिज से हमेशा ये रहता है कि इमेजिन करो आज से 10 साल, 20 साल, 30 साल बाद, 40 साल बाद आप 70 साल के, 80 साल के हो गए।
जी।
हम सब जीना चाहते हैं, 70-80 साल के हो गए, कोई एक ऐसा दिन आया जब आज मौत आ रही है, आज खत्म होने वाली है जिंदगी, और मैं उन लकड़ियों पर, उस जिस भी रिलीजन से आप बिलोंग करते हैं, कब्र में जहां भी आप लेटे हैं, लेकिन थोड़ी सी सेंस रह गई है।
हम्म। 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 हम्म।
उस सेंस में अगर आप अपने पिछले 80 साल को देखते हो, पिछले 40 साल को देखते हो, या आज से शुरू करके उस दिन तक देखते हो, तो उन अगले सालों में आप कैसी जिंदगी जीना चाहते हो?
हम्म।
I am pretty sure कोई नहीं ये कहेगा अनफुलफिल्ड Utkarsh, कोई नहीं कहेगा अनहैप्पी, कोई नहीं कहेगा डिसऑनेस्ट, सब कहेंगे बड़ी बड़ी बातें।
हम्म।
तो जब वो बड़ी बड़ी बातों का मौका आज इस पॉडकास्ट को सुनते हुए मिल रहा है, तो क्यों नहीं काम कर रहे हो उस पर?
हम्म।
तो जैसे ही हम ये रिवर्स करते हैं ना फ्रेम को नितिन, कि आपने इतनी जिंदगी जी ली, तो क्वेश्चन आपका आता है कि उन वैल्यूज में एस्पिरेशनल बनो कि मेरे को पता है कि 80 साल पे जब मैं मर रहा हूंगा, अगर मुझे एक ऐसी लाइफ जीनी है जिसमें फुलफिल्ड था, जिसमें मैंने वो किया जो मैं करना चाहता था, तो मैं कौन सी 8 वैल्यूज के साथ जीना चाहता हूं।
हम्म।
और फिर आप चाहे 18 साल के हो या 38 के या 46 के, आज से उन 8 वैल्यूज को ढूंढ लो, उन 8 वैल्यूज को फिल्टर करो, फ्रॉम 8 गो टू 5, क्योंकि 8 बहुत सारी होती हैं, पर 8 हम इसलिए देते हैं कि लोग डाइवर्ज करें एंड then converge करें।
हम्म। हम्म। हम्म।
उन 8 वैल्यूज में से 5 को चुन लो, पोस्टेड नोट पे लिखो, जहां ब्रश करते हो, हम इमेजिन कर रहे हैं कि आप ब्रश करते हो, उस शीशे पे लगा दो।
हम्म।
और फिर रोज रात को सोने से पहले 1-2 मिनट का assessment, did I do well on these values और नॉट. एंड इंडिया में ना सिखाया जाता है, हम कांटा मारते हैं क्रॉस कि नहीं यार ये तो नहीं किया।
हम्म।
क्रॉस नहीं करना, क्योंकि आपने सुबह उठ के कोशिश करी, आप आज नहीं कर पाए, तो एक हल्का सा सर्कल डॉट लगा देना जहां आप सक्सेसफुल नहीं हुए।
हम्म। हम्म।
And keep doing it for 1 day, 10 days, 30 days, 50 days. करीबन वहां कहीं बीच में ऐसा एक टाइम आ जाएगा कि मैं 2 बजे भी उठा के बोलूंगा नितिन आपकी 5 वैल्यूज क्या हैं, तड़ से निकलेंगी, और तब वो आपके हर बिहेवियर में होंगी।
हम्म।
सो अगर हम डिसिप्लिन की बात करें, अगर आप डिसिप्लिन्ड हैं तो बढ़िया, अगर नहीं है और होना चाहते हैं तो उसको एक वैल्यू ऐड कर दीजिए।
हम्म।
फिर अगर कल सुबह आप सोचते हैं कि मेरे को रोज सुबह 6:30 बजे उठना है और जिम जाना है, तो और अभी आदत है 8 बजे उठने की, 8 से 6:30 पे मत आइए, क्योंकि आप बहुत बड़ा शिफ्ट एक बार में चाह रहे हो।
हम्म। ठीक है, हम्म। हम्म।
8 से 7:45 कर दो, वो 15 दिन जीतो, फिर 15 मिनट और करके 15 दिन और जीतो, फिर 15 मिनट और करके 15 दिन और जीतो।
हम्म। बेबी स्टेप्स। हम्म। हम्म।
आपको पता भी नहीं चलेगा, 2 महीने में आपकी हैबिट चेंज हो जाएगी 8 से 6 बजे की।
हम्म।
So chunk the problem.
Hmm.
Mount Everest एक दिन में कोई नहीं चढ़ता, सब धीरे धीरे जाते हैं।
हम्म।
एक दिन में चढ़ गए तो ऑक्सीजन लो और वहीं मर जाएंगे।
जी, जी, जी।
तो जिंदगी बहुत खूबसूरत है, बहुत लंबी है, और वो बाबू मोशाय ने कहा था ना, बड़ी होनी चाहिए जिंदगी, लंबी तो हो ही जाएगी जिसकी होनी है।
जी। जी, जी, जी। True, true, true. Utkarsh, इसी के कंटिन्यूएशन में सपोज मेरी कोर वैल्यू निकल के आती है फ्रीडम।
जी।
लेकिन मेरी उम्र है 45, मैं तीन बच्चों का बाप हूं, मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं, मैं फंसा हुआ हूं जॉब में, और मैं फॉर एग्जांपल मैं सीए हूं और मैं सीए की जॉब कर रहा हूं, लेकिन मेरा मन नहीं लग रहा, मेरा दिल जो है वो किसी और कहीं और है, दिल खुश जहां वो मंजिल है तेरी, मगर है तो है, मगर रिस्पॉन्सिबिलिटी, महीने के एंड का पैसा, बच्चों की फीस, घर का खर्चा।
बिल्कुल। जी। बिल्कुल। जी। जी। बिल्कुल। हाँ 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 हम्म। हम्म।
तो मैं ये समझना चाहता हूं, how do I do justice with my core value when my circumstances are not allowing, allowing me to.
या या जी।
आप एक डॉक्टर हैं, है ना, और आपने, आप कोचिंग में आ गए, है ना, आप leadership कोचिंग में चले गए।
जी। जी।
ये मैं सीए हूं, मैंने जॉब छोड़ी और मैं अपने आज this is what I like doing, हाँ, you can see it on my face, आज Saturday I am enjoying myself, है ना, but not many people get the opportunity to do so because of their circumstances.
जी। हम्म। Exact correct correct
अब ऐसी सिचुएशन में कोई आदमी क्या करे, उसको फ्रीडम मन कर रहा है यार, डेथ बेड पे जब होऊंगा ना, ऐसा नहीं मरना यार, लेकिन मैं इनको छोड़ भी तो नहीं सकता, तो क्या करूं?
हम्म। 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 बिल्कुल बिल्कुल। बहुत बहुत फाइन बैलेंस है नितिन। फ्रीडम है लेकिन लव भी एक वैल्यू है। मैं अपना एग्जांपल लेता हूँ, राइट?
जी
2020 में बहुत अच्छी नौकरी कर रहा था, very fulfilling, very well paying, everything was good.
जी।
मैंने डिसाइड किया कि मैं नौकरी छोड़ना चाहता हूँ और मैं किसी को नहीं बोलूंगा कि उनको कोविड के बीच में नौकरी छोड़नी चाहिए अपनी, क्योंकि बहुत मुश्किल होता है उस नौकरी को ढूंढने के लिए।
हम्म।
मैंने अपनी फैमिली से बात किया और उनके जॉज डाइनिंग टेबल पे ड्रॉप कर गए।
हम्म।
Utkarsh क्या कह रहे हो, right?
हम्म।
My wife, my parents. And उस मोमेंट में मैंने फ्रीडम आ गई, फ्रीडम बीच में आ गई, मैं तो झांसी की रानी हूँ, मैं तो करके दिखाऊंगा, लेकिन लव भी था।
जी जी। हम्म।
तो मैंने इंस्टेड ऑफ सीधा एक लीप लेने की जगह छोटे छोटे एक्सपेरिमेंट्स रन करने शुरू किए।
ओके।
कोविड का टाइम था, चार घंटे का टाइम फ्री था, तो मैंने मार्च में एक कोचिंग का प्रोग्राम किया कि मैं देखूं यार मेरे को कोच बनना आता भी है या नहीं आता, या ऐसे ही उठा के चौड़े में बोल रहे हैं कि कोच बनेंगे।
जी। जी। जी।
एक प्रोग्राम किया, समझ आया पर पूरी तरह समझ नहीं आया, तो मैं कहा नहीं एक स्टेप और लेके देखता हूँ।
हम्म।
फिर मैंने जुलाई में एक और प्रोग्राम किया, उसमें करीबन इंटेंस 200 घंटे की पढ़ाई की थी मैंने, और वो करने के बाद मुझे लगा नहीं यार मैं तो अच्छा कोच बन सकता हूँ, पर अभी भी मेरे पढ़ने से और मेरे सोचने से कुछ होता नहीं है।
हम्म। हम्म।
तो मैंने अपने ही ऑफिस में किसी एक कॉलीग को कहा कि मैं आपको छह हफ्ते के लिए कोच करना चाहता हूँ, आप एक एक घंटा दोगे मुझे? उन्होंने कहा एक एक घंटा ले लो।
हम्म।
तो मैंने छह घंटे उनको कोच किया, उनका जो लाइफ के चैलेंजेस थे उसमें वो सफल हुए। उन्होंने कहा Utkarsh ये तो बहुत बढ़िया, आप ये करते क्यों नहीं हो फुल टाइम? मैं चौड़ा हो गया, चढ़ गया थोड़ा सा कि अब तो आता है, अब तो कर सकता हूँ। फिर लगा कि इसने तो पैसे नहीं दिए, अब किसी से पैसे मांगूंगा तो कोई पैसे देगा या नहीं देगा। मेरी एक फ्रेंड थी, उनकी एक छोटी सी कंपनी थी कुछ चालीस पैंतालीस लोगों की, उनके पांच मैनेजर्स थे या सात मैनेजर्स थे। मैंने उनको कहा कि आपके सात मैनेजर्स हैं, मैं इतने पैसे चार्ज करता हूँ, मेरे को आप उनको छह महीने के लिए तीन महीने के लिए कोचिंग देने दो, आप पैसे मेरे को बाद में देना अगर आपको लगे कि मैंने कुछ सही किया है। नौकरी कर रहा हूं मैं अभी, नौकरी छोड़ी नहीं है। नौकरी की फाइनल डेडलाइन थी दिसंबर थर्टी वन ट्वेंटी ट्वेंटी।
ओके।
मैं बोल चुका हूं कि मैं नौकरी छोड़ूंगा। जुलाई से लेकर दिसंबर में ये सब हो रहा है साथ साथ।
कोविड में सब घर में बैठे हैं, बच्चे टीम्स पे पढ़ाई भी कर रहे हैं, वाइफ भी साथ ही है, तो हम साठ घंटे भी साथ बिता रहे हैं, फिर भी तलाक नहीं हुआ, सब कर रहे हैं हम।
हम्म। हम्म।
तो मैंने जब उनकी टीम को कोच किया, उन्होंने कहा उत्कर्ष इनमें से लीडर आपको कौन लगा?
हम्म।
मैंने कहा ये तीन लोग लीडर हैं। वो आज तक पांच साल बाद उसी कंपनी के साथ काम कर रहे हैं लीडरशिप पोजीशन पे, और जो नहीं थे वो निकल गए वहां से, राइट।
नाइस। हम्म।
तो ये एक्सपेरिमेंट भी सक्सेसफुल हो गया।
हम्म।
फिर मेरे को लगा अब मैं कुछ कर सकता हूँ।
हम्म।
दिसंबर थर्टी वन को मैंने उनको बोल दिया था कि मेरा लास्ट डे होगा, जनवरी से सैलरी नहीं आनी।
हम्म।
जब सैलरी नहीं आती ना तो सारी कहानी सच्चाई में बदल जाती है।
करेक्ट।
तो जनवरी वन को मेरे पास ना कोई क्लाइंट, ना ईमेल एड्रेस, ना वेबसाइट, ना कुछ। टेक्निकली मैं आराम से बैठ सकता था, यार अभी तो कल ही तो नौकरी खत्म हुई, इतनी मेहनत की है, थोड़े दिन रिलैक्स करते हैं। जनवरी वन को डिसिप्लिन वाज द वैल्यू. सात बजे नहा धो के साढ़े सात बजे मैं अपने डेस्क पे था।
हम्म।
कुछ तो करना है आज, कुछ आइडिया नहीं है कि कैसे अपने आप को प्रमोट करते हो, बी टू बी क्या होता है, बी टू सी क्या होता है, क्योंकि वैसे नहीं अपने लिए नहीं काम किया ना, किसी और के लिए कर रहे थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
वहां से एक्सपेरिमेंट शुरू किए और कहानी आगे बढ़ती गई।
हम्म।
और ऐसा नहीं कि उस कहानी में रुकावटें नहीं आई।
हम्म।
अक्टूबर में आज भी मुझे वो दिन याद है, बैंक में एक सौ पचास रुपए थे, क्योंकि सेविंग्स कट रही थी, खर्चे चल रहे थे, इन्वेस्टमेंट जो डाली हुई थी वो चल रही थी।
हम्म। हम्म।
उस मोमेंट में क्वेश्चन था, उत्कर्ष खुद पे विश्वास है या नहीं है?
हम्म।
सब खराब हो सकता था नितिन, मैं यहां बैठ के आपसे बात कर रहा हूं आज ऑस्ट्रेलिया में, तो मैं कैसे तो मेरे साथ सक्सेसफुल हो गया, आपके साथ शायद ना हो।
हम्म।
तो रिस्क आपको अपने हिसाब से लेना है, अपने अपने दायरे में लेना है। बट उस उस दिन मैंने बिना किसी को बताया, और फैमिली है, राइट, मॉम डैड है, वाइफ है, उनसे मैं कभी भी कह सकता हूँ कि मेरे पास अब पैसे नहीं है, हेल्प कर दो आप लोग। पर डिसीजन मेरा था।
हम्म।
तीन लाख का पर्सनल लोन लिया मैंने
हम्म।
कि मैं संभाल लूंगा, कुछ नहीं पता कैसे संभालूंगा, क्योंकि पहले छह महीने में सक्सेस मिले अच्छे, क्लाइंट बने, ये क्लाइंट वो क्लाइंट, फिर एकदम से डिप आया कोविड का सेकंड वेव में, डिप ही डिप था चारों तरफ।
हम्म। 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 जी जी।
तो वो तीन लाख का लोन भी सर पे ले लिया।
हम्म।
लेकिन डिसिप्लिन एक भी दिन नहीं छोड़ा, एक्सेलेंस एक भी दिन नहीं छोड़ी, फ्रीडम एक भी दिन नहीं छोड़ी, लव एक भी दिन नहीं छोड़ा, और हर रोज ग्रोथ करी।
हम्म। हम्म।
एंड मैं अगर आज कहता हूं कि मैं अपनी डेफिनेशन में सक्सेसफुल हूं, अपनी इज द कीवर्ड, क्योंकि सक्सेस आप मेरे लिए नहीं डिफाइन कर सकते, ये मेरे लिए नहीं डिफाइन कर सकते, कोई नहीं कर सकता।
हम्म। जी जी। जी जी। जी जी जी।
मेरी डेफिनेशन में यदि सक्सेसफुल हूं तो मेरी वो पांच वैल्यूज के बिना मैं यहां नहीं पहुंच सकता।
True true true. This is very inspiring, by the way, very very inspiring. और so happy to know about your journey कि कुछ मैं रिलेट कर पाया। मैं जॉब में था तो क्विट करना चाहता था। मैंने अपने आप से यही पूछा कि क्या है तेरे पास, वीकेंड है ना, सैटरडे संडे तो ऑफिस नहीं जाता, तो तुझे जो फ्रीडम चाहिए वो तू सैटरडे संडे जी रहा है क्या, है ना।
एग्जैक्टली।
और जब मैं जीने लगा वो सैटरडे संडे फ्रीडम, और ऐसा लगने लगा कि ये दो दिन तो जन्नत है भाई, क्या कर रहा है, तब उसमें एक और दिन चाहिए, फिर छुट्टियां लेनी शुरू की और फिर छोड़ दिया।
या या एग्जैक्टली
हाँ, तो ऐसा नहीं किया कि एक साथ you know, हाँ वो नहीं है।
कूद गए, वो नहीं है।
सो ट्रू ट्रू।
या
तो क्या Utkarsh आपकी बात से मुझे शायद पता नहीं आप उस पर मोहर लगाएंगे कि क्या मैं सक्सेस की सही परिभाषा डेफिनेशन समझ पा रहा हूं कि if I am doing justice with my core values every single day and I am feeling happy about it, I am on the path of success for my life. Is that correct?
अगर ये एक लाइन हमारे दर्शक लिख लें और इस पे उनका अमल हो जाए और कंपैरिजन ना करें तो लाइफ जन्नत हो गई।
जी, सफल हो गए आप। <laughs> जी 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 जी
जो चेहरे पे चमक की अभी आप बात कर रहे थे ना, मेरे से कोई पूछते ना Utkarsh लाइफ कैसी है, ब्लिस है यार।
जी जी जी
बहुत मुश्किल है, संघर्ष रोज है, लेकिन ब्लिस है यार। और ये करना बहुत मुश्किल है क्योंकि इतने सारे नॉइजेस, कहाँ नॉइज से हम शुरू हुए थे नितिन, नॉइज इतनी तेज है, वो जो दो दिन की आप बात कर रहे हो, सैटरडे संडे अगर नेटफ्लिक्स और इंस्टाग्राम स्क्रॉल करने में निकाल दोगे और कुछ करोगे नहीं तो फिर वहीं अटके रह जाओगे।
वाह <laughs> जी हम्म जी करेक्ट करेक्ट
अगर तुम्हें अपनी फ्रीडम प्यारी है, वो वैल्यू प्यारी है, तो मरना यार चला, कुछ तो कर, कुछ एक्ट, ओनरशिप आपकी ही है।
ठीक बात ठीक बात है, ठीक बात। तो दोस्तों सक्सेस की डेफिनेशन मुझे लगता है कि मैं सम, काफी क्लैरिटी मुझे मिली है। मैं सच कह रहा हूं Utkarsh, and I am very thankful to you for this personal coaching session unpaid.
<laughs> इन्होंने मुझे ऑस्ट्रेलिया से बुलाया है ये कोचिंग कराने के लिए।
I am very clear today about what success is, and I'm, you know, uh, unconsciously तो मैं खुश हूं, पर मुझे अब समझ आ रहा है आज कि मैं क्यों खुश हूं, मैं क्यों अपने आप को कह रहा हूं, even though this is not a multi billion dollar company, but मैं इस छोटे से सेटअप में भी बड़ा ही खुश हूं। वो इसलिए because maybe I am doing justice with my core values, जो मेरी कोर वैल्यूज है मैं उनके साथ जस्टिस कर रहा हूं और मैं खुश हूं, और वही सफलता है।
ब्यूटीफुल, ब्यूटीफुल।
तो इस चीज को नोट कर लीजिए दोस्तों। Utkarsh, किताबें पढ़ते हैं आप?
जी बिल्कुल, बिल्कुल।
बिल्कुल जी। तो क्या किताबों का, क्योंकि मैं एक पब्लिशर हूं, इसको पूछे बिना मैं नहीं रह सकता, मैं खुद किताबों किताबों से बड़ा प्रेमी हूं किताबों का, तो क्या रोल है किताबों का?
जी जी
क्योंकि ना हमारे कल्चर में एकेडमिक्स से हम इतने पक चुके होते हैं और वो इस लेवल पर हमें किताबों से नफरत पैदा कर देते हैं, क्योंकि वो फाइट होती है मार्क्स की, है ना?
बिल्कुल, करेक्ट,
और जब वो मार्क्स नहीं मिलते या किसी हम फेल हो जाते हैं अक्सर, जैसे सीए में तो फेल होना मतलब एक एकदम, हाँ, कोई बच्चा मेरे जैसा स्कूल में, स्कूल में सोचो अगर हम कभी फेल फेल हो गया, क्या बहुत बड़ी बात है, और हम सीए में अक्सर फेल हो जाते थे।
नॉर्मल से रूटीन हो, बिल्कुल, या या या
तो एकेडमिक्स क्या करती है ना, फेल करती है। एकेडमिक्स क्या करती है, रटाती है।
हम्म
एकेडमिक्स क्या करती है, मार्क्स के हिसाब से पढ़ाती है। तो हमारे जो कल्चर के अंदर ना किताबों से एक दूरी बन जाती है।
करेक्ट,
मगर मैं ऐसा देखता हूं कि लाइफ में एज अ होल अगर उस एकेडमिक के बाहर जो किताबें हैं leadership की किताबों की बात कर लें हम्म। या सेल्फ हेल्प किताबों की बात कर लें, है ना, उनको अगर हम पढ़ते हैं तो वो बड़ा ही एनरिच करती है सोल को, आप, आपको। तो इस पर आप कुछ कहना चाहेंगे व्यूअर्स को कि किताबों का क्या रोल है, और if somebody wants to do big in his life, maybe step, you know, big leadership roles and do justice with the core values, how helpful are books other than academics?
Beautiful. जो आपने कहा जॉय ऑफ लर्निंग खत्म हो जाता है।
हम्म, ये करेक्ट वर्ड है आपका, जॉय ऑफ लर्निंग।
हम किताब बस इसलिए पढ़, मैं इस पे इतना इतना इंटेंसली फोकस करना चाहता हूं कि हम सोचते हैं कि लर्निंग और ग्रोथ हमें क्या देगी, जॉय।
जी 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 जी
जिंदगी अभी आपने बोला आप हैप्पी हो, अनकॉन्शियसली लाइफ वैल्यूज पे जी रहे हो, क्या चाहिए?
जी जी जी
हैप्पीनेस। घूम फिर के कहानी में हमें चाहिए खुशी ही, लेकिन उसको खोजने के लिए हम इतने जंजाल रच लेते हैं अपने चारों तरफ, राइट?
हम्म हम्म हम्म
तो जॉय ऑफ लर्निंग कभी नहीं मिस होना चाहिए।
जी
एंड जो आप कह रहे हैं वो बिल्कुल ट्रू है। किताबों में I think the first thing that I want to say, for me the Bhagavad Gita is the biggest book.
Okay
वहां पर इतना सार है जीवन का कि मैं आज यहां हूं, नॉन अटैचमेंट, कि ये कॉन्वर्जेशन मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं फुल्ली आपके साथ हूं, मैं यहां से जाऊंगा, मेरे ऊपर एक छाप रह जाएगी, आपके ऊपर एक छाप रह जाएगी, उससे क्या हुआ, I am non attached to that.
जी हम्म हम्म
मेरा काम कर्म करना है, उसके आगे non attachment. So Gita is a book that I think is is a very precious book for my life journey. The other idea I feel is कि जो भी इंसान किताब लिखता है, चाहे वो बीस पन्नों की लिखे या दो हजार पन्नों की लिखे, वो बहुत मेहनत से उसमें कुछ सिंथेसाइज करके डालने की कोशिश कर रहा है।
हम्म
और जो सिंथेसिस है किसी के एक्सपीरियंस का, किसी के लिव्ड एक्सपीरियंस का, किसी के प्रिंसिपल्स का, किसी के रिचुअल्स का, वैल्यूज का, अगर वो आपको बिना किसी मेहनत के एक पिज्जा की प्राइस पे पढ़ने को मिल रहा है, तो और क्या चाहिए जीवन में यार, और क्या चाहिए?
हम्म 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 जी क्या चाहिए, बिल्कुल बिल्कुल।
मतलब अगर कोई मुझे पैसे दे दे सिर्फ बातें करने के और किताबें पढ़ने के, ब्लिस का भी bliss bliss to the power two हो जाएगा।
हम्म <laughs> मुझे दे रहा है। <laughs> मैं, मैं सच बता रहा हूँ, लोग हमें पैसे देते हैं किताबें पब्लिश करने के, तो मैं उनकी किताबें पढ़ी तो रहा हूँ, मतलब पैसा भी आ रहा है और मैं किताबें भी पढ़ रहा हूँ और मैं बहुत खुश हूँ।
<laughs> चलिए फिर हम फिर एक एक कोचिंग सेशन में उल्टा भी करेंगे। जी बिल्कुल, राइट, एग्जैक्टली। और क्या चाहिए?
This is beautiful, yeah true true true.
Absolutely, absolutely. So I think सबको इस डायरेक्शन में जाना चाहिए।
जी जी
छोटा शुरू करें, छोटी किताब पढ़ें। और मैं एक चीज आपसे शेयर करूंगा, ये मेरे को तो मेलबर्न से दिल्ली की फ्लाइट बड़ी अच्छी लगती है, साढ़े बारह घंटे की फ्लाइट होती है नितिन, मैं हर बार एक किताब खत्म कर देता हूँ।
जी वाह,
अभी आते हुए मैंने एक, एक ट्रिलियन डॉलर कोच करके किताब है, वो खत्म करी।
ओके हम्म
पिछली बार जब मैं जा रहा था तो एक स्टार्टअप कोच है, उनकी एक किताब है, वो खत्म करी।
हम्म हम्म
अब वापसी के लिए मेरे पास एक किताब है, वो भी खत्म हो जाएगी। और उसको मैं सिंथेसाइज भी कर पाता हूँ, क्योंकि बारह साढ़े बारह घंटे बहुत होते हैं, अगर आप उसमें सोए ना और खाएं पिए और सिर्फ बुक पढ़ें तो आनंद आता है मुझे तो।
जी जी ट्रू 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 जी जी जी। Utkarsh, तो बिफोर माय नेक्स्ट क्वेश्चन, मैं हमेशा कहता हूँ किताबें पढ़ो, बात पढ़ो, एकेडमिक के बाहर की किताबें पढ़ो। आज मैं जो भी मैं सोच पाता हूँ या जो भी मैं कर रहा हूँ उसमें बहुत बड़ा रोल Utkarsh किताबों का है।
जी।
किताबों ने ही रास्ता दिखाया है और ये पर्सपेक्टिव दिया है कि ये पॉसिबल है, है ना, और वो बहुत ज़रूरी है।
या
हम मेरे दो क्वेश्चन है। I am very very close to closing the podcast. You have you have to catch your flight back to Melbourne, so so keeping the time limit in mind, results.
yes Hmm.
देखिए, मैं अपनी पाथ पे चल रहा हूँ, हालांकि आपने भगवत गीता का भी नाम ले लिया तो बात तो वहां खत्म हो चुकी है वैसे, है ना।
हम्म। <laughs> करेक्ट। <laughs> फिर भी हम कोशिश करते हैं इस क्वेश्चन को।
<laughs> हाँ, क्योंकि व्यूअर्स के लिए जरूरी है ये समझना कि ना हम रिजल्ट से बहुत अटैच्ड होते हैं।
जी जी बिल्कुल
मैं इतनी मेहनत कर रहा हूं, मैं इतना काम कर रहा हूं, again going back to organization, मैंने ये किया, मैंने वो किया, मैंने लोगों को भी ट्रेन किया, अपने पाइपलाइन ऑफ लीडर्स भी तैयार कर रहा हूं, मैं सब कुछ कर रहा हूं, and I am doing justice with my core value, not getting result.
राइट या या
Promotion हो रहा है उसका जो नहीं कर रहा,
हम्म हम्म
और ऐसा मेरे साथ इस organization में भी हो गया, वहां भी हो गया, भगवान मेरे से पता नहीं क्या चाहता है, है ना, मुझे रिजल्ट नहीं मिल रहा।
हम्म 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 हम्म
जब रिजल्ट ना मिले तब भी उस पाथ पर, उस कोर वैल्यूज की पाथ पर चलते रहने के लिए मैं क्या Motivation ढूंढूं, मुझे ये समझना है, क्योंकि आ, बहुत हद तक वी कांट डिनाई कि पैसा एक बहुत बड़ा गेम प्ले करता है लाइफ में, है ना।
हम्म या या एब्सोल्युटली अल्टीमेटली यस
इवेंचुअली पैसा तो चाहिए, है ना।
या
तो आज पैसा है ना तभी ना आप मेलबर्न की फ्लाइट से आ रहे हैं, जा रहे हैं, और मैं ये पॉडकास्ट कर रहा हूं, हमने सेटअप किया हुआ है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
अब वो पैसा बहुत हद तक रिजल्ट्स पर डिपेंडेंट है, तो कैसे हम इस बात को समझें कि रिजल्ट नहीं आ रहा और मुझे मतलब what should I do then if I'm if I'm somebody who's doing justice with my core values and I'm trying to display leadership skills but I'm not getting results, how should I stay motivated to still be on that path?
करेक्ट या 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 Beautiful. तीन बहुत बढ़िया तीन चीजें दिमाग में आती हैं नितिन। पहली चीज, अभी ट्यूसडे को मैं एक फिनटेक फाउंडर के साथ बैठा था और उन्होंने बहुत बढ़िया बात कही।
जी जी
बाहर की कंट्रीज में ना पैसे की वैल्यू इतनी मानी जाती है और हमें इतना पैसा कमाना है, तो वो बराबर सोचते हैं उस चीज के बारे में।
ठीक है।
हिंदुस्तान में क्या दिक्कत है, पैसा हाथों की मैल है, तो हम पैसों को नीचे ले जाते हैं, लेकिन अंदर से हमारा हर डिसीजन पैसे से ड्रिवन है।
जी
तो जो डेल्टा है दोनों के बीच में वो बहुत बड़ा है।
बहुत बड़ा है।
इसीलिए हम एक खिंची हुई सोसाइटी भी बनते जा रहे हैं, क्योंकि हम पैसे को बोलना भी नहीं चाहते।
जी
कोई कहते कि मेरे को एक करोड़ रुपए कमाना है, बड़ा लालची यार तू तो, अरे और किस लिए काम कर रहे हैं जिंदगी में, कहा चीटिंग किया तूने तो, तो यहीं पे हम फंस जाते हैं।
ठीक बात है। या कमाया है तो कुछ गलत करके कमा रहा है ये, हाँ चीटिंग की है। जी
तो एक इस चीज को हमें रिमूव करना है। और जो आप पैसे की बात करें, सी आउटर रिजल्ट तो बहुत इंपॉर्टेंट है, उसके बिना लाइफ में आप जाके अपने बच्चे की फीस भी नहीं दे सकते, ये बोल कि मैं तो बड़ी वैल्यू से जी रहा हूं, मेरी फीस माफ कर दो, कोई नहीं सुनेगा।
हम्म। ट्रू ट्रू, not possible. जी
तो यदि आप ऐसी organization में जहां आपको ये चीज लग रही है, तो उसको आपको अल्टीमेटली बात करके सुलझाना पड़ेगा। You have to go to your manager and ask कि क्लियरली मैनेजर मुझे बताओ कि छह महीने बाद अगर मुझे प्रमोशन चाहिए तो मेरे को क्या एग्जैक्ट स्टेप्स लेने हैं। एंड एंड हम बहुत टेक्निकली करेक्ट हो रहे हैं इस टाइम, बट वो जरूरी है इस पॉडकास्ट के लिए कि मेरे को क्या स्टेप्स लेने हैं, क्या मेरी परफॉर्मेंस के मेजरमेंट है, क्या मैट्रिक्स है जो मैं पूरे करूं कि मेरे को प्रमोशन मिले, अगर आपके लिए वो प्रमोशन इंपॉर्टेंट है।
जी
तो ये तो एक स्ट्रेट अवे आंसर हो गया।
दी अदर आंसर इज कि जब आप वैल्यूज की बात करते हैं, अब मेरी वैल्यूज मैं पांचों से जी रहा हूं लेकिन रिजल्ट वैसे नहीं मिल रहा, तो मेरे को खुद पे रिफ्लेक्ट करना पड़ेगा कि ग्रोथ एक वैल्यू है, ग्रोथ नहीं हो रही है, ग्रोथ का हर्डल क्या है, किससे मैं बात कर सकता हूँ, सेल्स कोच हायर कर सकता हूँ, मार्केटिंग का कोच कर सकता हूँ, एक लाइफ कोच के साथ बैठ के वैल्यूज डिस्कवर कर सकता हूँ।
हम्म। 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 हम्म।
तो you have to go and talk to someone who is at a higher pedestal than you, and you go with the humbleness and the humility कि मैं ओपन हूं सीखने के लिए, मुझे सिखा दो।
हम्म।
तो उस पाथ पे जाके आप उनसे जब शेयर करेंगे तो I am pretty sure मेरी जिंदगी में मेंटर्स का, गाइड्स का बहुत बड़ा रोल रहा है, एंड आई डोंट थिंक मैं उनके सपोर्ट के बिना यहां तक पहुंच सकता।
हम्म। Sure. जी।
तो आई थिंक ये चीज एक बहुत जरूरी है कि आप ह्यूमिलिटी से किसी और से जाके पूछ सकें कि यार ये मेरी लाइफ में सॉल्व नहीं हो रहा है, मुझे नहीं समझ आ रहा है, क्या आप as a coach, as a mentor, as an advisor मुझे गाइड कर सकते हो।
जी।
तो ये तीन चीजें जहन में आती हैं जो आई थिंक व्यूअर्स को काफी हेल्प करेंगी।
I am sure. अब हमारे कल्चर में क्या है ना, हम हम we reach out to our friends every time, but that may not be the right approach, क्योंकि he may not be the qualified person to handle your problem, है ना।
Correct, या
तो आपको प्रोफेशनल हेल्प सीख करनी चाहिए, जो शायद हमारे कल्चर में थोड़ी कम है, मगर उसे प्रमोट करना चाहिए।
एब्सोल्युटली, बिल्कुल
Utkarsh, this has been a fantastic enriching conversation, जिसे मैं खत्म नहीं कर सकता एक डॉक्टर से हेल्थ के बारे में ना बात किए बिना।
चलिए,
तो, तो मुझे ये समझना है कि हेल्थ का क्या रोल है।
हाँ, हम्म,
कोर वैल्यूज मैंने रख ली, मैं सक्सेस की तरफ जा रहा हूं, मैं हैप्पी हूं और मैं leadership skills पर भी काम कर रहा हूं, मगर आजकल कुछ लाइफस्टाइल ऐसा है, खान पीन ऐसा है, मेरी ना इंसानों की, in fact everybody you look around, health, young age में हार्ट अटैक्स हो रहे हैं, बीपी एक नॉर्मल प्रॉब्लम है, हाइपरटेंशन इज सो नॉर्मल कि आप सोच नहीं सकते।
राइट,
तो मैं एक हेल्थ पर आप रोशनी डाल दें और क्या करना है ये बता दें, and then I can happily conclude the podcast.
जी जी ठीक है। सो पहला आंसर मेरा ये होता है कि अगर हेल्थ पे कोई क्वेश्चन है तो मैं डॉक्टर नहीं रहा, मैं अपनी सारी दुनिया भूल चुका हूं तो नहीं पूछे, बट नहीं, आपके लिए मैं आंसर देता हूं इसका। सी, ये एक ऐसा स्ट्रगल है कि हेल्थ को ना हम हमेशा सोचते हैं कि वो लास्ट प्रायोरिटी है, उसको हम समझते हैं कि वर्क है, फैमिली है, मेरी लाइफ है, हेल्थ है, पैसा कमाना है, गाड़ी खरीदनी है, घर खरीदना है, ये करना है, वो करना है, सारी चीजें हैं हमारे चारों तरफ।
Hmm
हेल्थ की इंपॉर्टेंस को सबसे लो ले जाते हैं।
hmm
मैं खुद उस जोन में रहा हूं बहुत साल, इसलिए मैं समझ सकता हूं। अभी थोड़ा सा हल्का हूं मैं, ये मैं भी आज से करीबन एक साल पहले जब हम मेलबर्न गए थे 107 किलो का था, और मुझे पता है कि मुझे उस टाइम रियलाइज ही नहीं होता था।
wow.
मुझे लगता था मेरी लाइफ में इतनी टेंशन है यार, ये बच्चों की पढ़ाई, वो यहाँ जाना है, वहां जाना है, काम नहीं चल रहा, स्टार्टअप है, ये है, वो है, और उसमें मैं हमेशा हेल्थ को नीचे ले जाता था।
Hmm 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 hmm
But the real answer is कि मैं उसको प्रायोरिटाइज नहीं कर रहा हूँ।
hmm
हेल्थ आपकी सबसे बड़ी धरोहर है।
hmm
अगर आज मेरे हाथ को आप काट दो तो मैं वैल्यू की नहीं, अपने हाथ की चिंता करूंगा।
जी।
दांत में पांच मिनट दर्द शुरू हो जाए, सारी वैल्यूज निकल जाती हैं।
धरी की धरी रह जाती, ठीक बात।
तो health, your body is the only vessel जिससे आप वैल्यूज बना सकते हो, अचीव कर सकते हो, आउटर सक्सेस ला सकते हो।
हम्म हम्म वेरी नाइस।
तो अगर आप उस वेसल का ही ध्यान नहीं रखोगे तो आपको वापस कुछ नहीं मिलेगा।
जी।
अब उसमें मेंटल हेल्थ हो, इमोशनल हेल्थ हो, किसी भी टाइप फिजिकल हेल्थ हो, आपको उन सबको केटर करना बहुत जरूरी है।
जी। हम्म
Again I take back to अब पिछले एक साल में माई डिसिप्लिन हैज बीन कि मैं रोज उठकर एक्सरसाइज के लिए जिम जाता हूँ।
हम्म। हम्म।
I spend at least sixty to seventy minutes every single day without a fail, because it's an important thing.
जी। हम्म।
क्योंकि मेरे को ये रियलाइज होने लग गया कि अगर कुर्सी पे बैठ के पॉडकास्ट करोगे या लोगों को कोच करोगे तो थोड़े दिनों में आपकी कमर दुखने लग जाएगी, और अगर आपकी कमर दुखेगी तो आप कंफर्टेबल नहीं होगे कॉन्वर्जेशन करते हुए।
ट्रू। जी।
और अगर मैं जाके किसी को बताता हूँ कि पर्सनल ग्रोथ, अपना ध्यान रखो, ये वो, और अगर मैं खुद का ही ध्यान नहीं रखूंगा तो फिर बचा क्या।
बिल्कुल।
आज मैं सोलह किलो कम हूं तब से एक साल में, पर अभी सोलह और होना है तो देन से कि हाँ I am a healthy person.
जी। जी।
So I think अपनी हेल्थ को प्राइम इंपॉर्टेंस दीजिए, क्योंकि वो इकलौता वेसल है जो आपकी फैमिली को, आपको, इस धरती को आगे ले जा सकता है, प्रोग्रेस के पाथ पे रख सकता है। And it's very critical, very critical.
Thank you very much, Utkarsh. I, it's been such a pleasure. And as I said, enriching conversation. मैं नोट्स बनाता जा रहा हूँ, बना लिए मैंने बहुत सारे अपने लिए और I am sure हमारे व्यूअर्स ने बना लिए होंगे।
Beautiful,
एक बार फिर से दिल से बहुत बहुत शुक्रिया।
thank you.
I hope you also had a great experience.
Absolutely, absolutely.
So thank you very much.
Thank you so much for having me, Nitin.
Thank you. Friends, this was the conversation with none other than Utkarsh Narang, one of the most sought after leadership coach around the world today. आज हमने बात की हेल्थ की। हेल्थ के बिना कोई वेल्थ नहीं है। आप, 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 आप ये समझ लीजिए कि आज आपको इस पॉडकास्ट के थ्रू सक्सेस की परिभाषा भी मिल चुकी है, मुझे मिली है। You have to identify your core 5 to 8 values, and if you do justice to them, you are very close to say that you are successful, at least on the path of being successful. किताबें पढ़िए, किताबें आपको वो पर्सपेक्टिव देगी जिससे आप अपनी जिंदगी का एक रुख तक बदल सकते हैं। तो एकेडमिक के बाहर भी एक दुनिया है, उस पर फोकस करिए। एआई कितना ही बड़ा बन जाए, लेकिन इंसान से इंसान का जो एक रिश्ता है, एक जो रिलेशनशिप है, एक जो इमोशंस की जो कद्र है, वो रिप्लेस नहीं हो पाएगी। तो आप ये समझ लीजिए कि leadership का, आपकी इन स्किल्स का, आपकी सॉफ्ट स्किल्स का, ह्यूमन टू ह्यूमन टच का कोई रिप्लेसमेंट नहीं होगा। इनसिक्योरिटी की ग्रोथ में कोई जगह नहीं है। ग्रोथ का मतलब है growth. You have to grow, people around you must grow, then only the country will grow. तो ये इनसिक्योरिटी को लेकर अगर हम बैठेंगे तो हम बढ़ नहीं सकते। और इन बिटवीन इतने सारे गोल्ड नगेट्स जो उत्कर्ष ने आज हमें दिए, मैं चाहूंगा कि I would really request all of you to go back to this podcast if you have seen thus far and, and understand, take out some core things that you can imbibe in your life, implement, and, uh, wish you all the best. I hope you enjoyed the conversation. I'll see you next time with another guest in CA Nitin Soni podcast. Thank you very much for tuning in.